class10, जैसे हमने अब तक ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री की पूरी की पूरी बुक एक बार में स्वाहा कर दी, आज इस वीडियो में पॉलिटिकल साइंस यानी civics की पूरी एनसीईआरटी एक बार में इस वीडियो में स्वाहा करने वाले हैं। तो बस अगर वीडियो में आ चुके हो तो एंड तक देखना। एग्जाम टाइम पे यार कोई भी वीडियो मिस मत किया करो, बीच से मत जाया करो। तो स्टार्ट कर दिया है तो टू एक्स पे देखो, बट एंड तक देखना है। और इस वीडियो के बाद एनसीईआरटी का एक एक कॉर्नर तुम्हारी फिंगर टिप्स पे होगा। खत्म करते ही चले जाना padhleakshay ऐप पे, जहां तुम्हें free of cost notes, worksheet और samplepapers एंड इवन क्विज मिल जाएंगे।
akshay के साथ padhle सीनियर्स को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी।
तो चलो यार अब अपना civics स्टार्ट करते हैं और उसको अच्छे से कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो हमारा चैप्टर है Power Sharing, पहला चैप्टर है। तुरंत तुरंत इसको कंप्लीट करेंगे। बहुत ही अच्छा सा, बहुत ही प्यारा सा ये चैप्टर है अपना। देखते हैं इसमें सबसे पहले हमारे पास क्या है। सबसे पहले हमें दो केस study दी गई है, बेल्जियम और श्रीलंका की। बेल्जियम श्रीलंका दो देश हैं। बेल्जियम यूरोप का एक छोटा सा देश है और श्रीलंका तो भैया पता है अपना पड़ोसी है, ठीक है। तो इन दोनों में क्या सीन हुआ, देखो यहाँ पे एथनिक कंपोजिशन थी। एथनिक कंपोजिशन मतलब होती है कल्चरली सोशली डिवीजन, मतलब दो टाइप के लोग थे जो अलग-अलग कल्चर को, अलग-अलग लैंग्वेज को फॉलो करते थे, ठीक है। दोनों में यही वाली दिक्कत थी। पहले एक की दिक्कत समझो। बेल्जियम में क्या था कि हमारे जो बेल्जियम की राजधानी थी उसका नाम था ब्रुसेल्स, ठीक है। ब्रुसेल्स में अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट लोग फ्रेंच बोलते थे और बीस परसेंट लोग डच बोलते थे, समझ रहे हो। अस्सी परसेंट मेजोरिटी में है तो वहां पे फ्रेंच अपने मेजोरिटी में थे। ब्रुसेल्स कहां पे है, ये रहा ब्रुसेल्स। वहां पर अस्सी परसेंट लोग बोलते थे फ्रेंच और बीस परसेंट बोलते थे डच। पूरे बेल्जियम की अगर बात करें तो पूरे बेल्जियम में उल्टा था। यहां पर पूरे बेल्जियम में उनसठ परसेंट लोग डच बोलते थे और चालीस परसेंट लोग बोलते थे फ्रेंच। उनसठ परसेंट लोग जो डच बोलते थे वो जहां पे रहते थे उसे फ्लेमिश रीजन कहा जाता था, और जो चालीस परसेंट लोग जो फ्रेंच बोलते थे वो जहां रहते थे उन्हें वलोनिया रीजन कहा जाता था। ये दोनों लोग मिलके रहते थे। यहाँ पे तुम लोग को जो रेड से मार्क किया गया है वो वलोनिया रीजन है और यहाँ पे जो तुम्हारा येलो से है वो फ्लेमिश रीजन है। एक परसेंट और लोग थे जो जर्मन बोलते थे, ठीक है। लेकिन हम लोग को मेन बात यहाँ पर करनी है फ्रेंच और डच। तो यहाँ पर क्या हुआ कि एथनिक कंपोजिशन तुम लोग को दिख रही है कि हाँ फ्रेंच बोलने वाले लोग मेजोरिटी में है, डच बोलने वाले लोग माइनॉरिटी में है। कहाँ पे, ब्रुसेल्स में। वहीं अगर पूरे देश की बात करें, पूरे देश की बात करें तो बेल्जियम में उनसठ परसेंट लोग डच बोल रहे हैं जो कि उसमें वो मेजोरिटी में है, और, और इसके बाद बाकी बचे लोग चालीस परसेंट लोग फ्रेंच बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एथनिक कंपोजिशन ऐसे हिली हुई थी। अब श्रीलंका में देखते हैं श्रीलंका में क्या केस था, ठीक है। श्रीलंका में दो टाइप के लोग थे, सिन्हाला स्पीकर्स और तमिल स्पीकर्स। सिन्हाला स्पीकर थे चौहत्तर परसेंट, चौहत्तर परसेंट भाई सिन्हाला भरे हुए थे बोलने वाले लोग, और तमिल बोलने वाले अठारह परसेंट लोग थे। अब सिन्हाला बोलने वाले जो हमारे लोग थे वो ये मोस्टली मोस्टली बुद्धिस्ट फॉलो करते थे, बुद्धिस्ट लोग थे। और जो हमारे तमिल बोलने वाले हैं वो मोस्टली थे हिंदू या मुस्लिम, ठीक है। एंड जो तमिल बोलते थे ना वो मोस्टली इंडियन तमिल्स भी होते थे, एंड उनको ऐसे ट्रीट किया जाता था कि तुम आउटसाइडर हो, ठीक है। ये वाले कंपोजिशन थे, 18% ये लोग थे और 74% अपने थे सिन्हाला स्पीकर्स। अब देखते हैं कि इन लोगों ने कैसे काम किया। दोनों में जरूरत है भाई, दोनों में टकरार होगी, दोनों में दिक्कतें आएँगी दोनों कंट्रीज में। देखते हैं किसने कैसे देखा अपने प्रॉब्लम्स को और किसने कैसे सॉल्व किया। तो पहले देखते हैं श्रीलंका का केस। यहाँ पर शुरू में ही लिखा है मेजोरिटेरियनिज्म। मेजोरिटेरियनिज्म मतलब जहाँ पे मेजोरिटी अपनी मनमानी करने लग जाती है और मेजोरिटी के ही सारे रूल्स बनने लग जाते हैं, उसे हम लोग कहते हैं मेजोरिटेरियनिज्म, ठीक है। तो श्रीलंका 1948 में इंडिपेंडेंट कंट्री की तरह उभरा और उसने फॉलो की मेजोरिटेरियनिज्म। मेजोरिटेरियनिज्म मतलब जो मेजोरिटी में है उसी का राज चलेगा। तो उन्होंने 1956 में एक एक्ट पास कर दिया जिससे सिन्हाला एक ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज हो गई और तमिल को कोई भी हक नहीं मिला, कोई भी रिप्रेजेंटेशन नहीं मिली। अब भैया यहाँ पे तो तमिल वाले ऑफेंड हो गए कि हमारी जो यूनिवर्सिटीज में पढ़ाई हो रही है, गवर्नमेंट जॉब्स में जो काम हो रहा है, वो सब तुम सिन्हाला में करने लग गए, हमारी भी तो लैंग्वेज है, हम भी तो 18% हैं, तो हमारा क्या होगा। तो यहाँ पे हुए भाई दंगे, दंगे हुए, राइट्स हुए और सिविल वॉर छिड़ गई कैप्टन अमेरिका वाली। यहाँ पर सिविल वॉर छिड़ गई और इससे हमारी दिक्कतें बढ़ने लग गई। वहाँ पे हम लोग को देखने को पता चलता है कि आगे चल के कई ऑर्गेनाइजेशन आती हैं जो तमिल, अलग-अलग तमिल स्टेट की मांग करने लग जाते हैं कि हमें आज़ादी दे दो, हम लोग अलग हो जाएँ, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। थाउजेंड्स ऑफ पीपल उस कम्युनिटी के मारे जाते हैं, दोनों कम्युनिटीज के मारे जाते हैं, बट तमिलियंस काफी मारे जाते हैं कि वो धीरे-धीरे करके आगे चल के खत्म ही हो जाते हैं। और 2009 में ये इनकी जो दिक्कतें हैं वो खत्म हुई, क्योंकि जो तमिल वाले लोग थे वो इतना मारे जा चुके थे कि अब उन्होंने लड़ना बंद कर दिया था। तो मार काट हुई, सब कुछ हो गया भाई श्रीलंका में। तो ये तो अच्छा है क्या? अच्छा तो नहीं है, पर चलो देखते हैं कि आखिर इसमें क्या है। मतलब श्रीलंका के में तो जो हुआ हम लोगों ने देख लिया, अब हम लोग देखते हैं बेल्जियम में क्या है। तो बेल्जियम में है अकोमोडेशन। अकोमोडेशन मतलब सबको साथ लेकर चलना, एक साथ लाना। तो बेल्जियम में क्या हुआ भाई, बेल्जियम में कंट्री में इन्होंने बनाई एक कॉन्स्टिट्यूशन, और कॉन्स्टिट्यूशन में इन्होंने काफी सारी चेंजेस किए, काफी सारे अमेंडमेंट्स किए, जिससे कि जो हमारा कंट्री है, जो उसकी गवर्नमेंट है, वो अच्छे से चल पाए। यहाँ पर चार काम तुम लोग को मेजर देखने को मिलते हैं जो कि बेल्जियम वालों ने किया, वो तुम्हारे एग्जाम में भी आ जाते हैं। पहला कि जो डच और फ्रेंच स्पीकिंग मिनिस्टर थे वो इक्वल हो गए सेंट्रल गवर्नमेंट में। डच भी बोलो इक्वल, और जो तुम्हारे फ्रेंच है वो भी इक्वल, तो इक्वल रिप्रेजेंटेशन दे दिया गया। इसके साथ साथ में दूसरा चीज ये किया गया कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर थी वो कम कर दी गई और स्टेट गवर्नमेंट्स की बढ़ा दी गई।
ये जो तुम्हें यहाँ पर दिख रहा है ना वेलोनिया रीजन और यहाँ पर हमारा जो दूसरा फ्लेमिश रीजन है, तो सेंट्रल पावर तो सब पे रूल करेगी। इन्होंने क्या कहा कि हम लोग छोटे वाले पार्ट में अलग गवर्नमेंट बना देंगे, इस वाले पार्ट में अलग गवर्नमेंट बना देंगे, तुम लोग अपना अपना देखो, हम लोग सेंट्रल पावर की जो सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर है वो कम कर दे रहे हैं, जिससे कि कोई भी ऐसा दंगा ना हो। सेंट्रल गवर्नमेंट अगर पावरफुल रहेगी तो क्या पता वो किसी एक रीजन का फेवर ले ले, किसी एक रीजन के खिलाफ, अ, कुछ कर दे। इसी वजह से उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर थोड़ी कम कर दी और कहा कि अपना अपना देखो। इसके साथ में ब्रुसेल्स में हम लोग देखते हैं कि, अ, एक सेपरेट गवर्नमेंट बनाई गई जिसमें इक्वल रिप्रेजेंटेशन था। ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स क्या थी? राजधानी थी बेल्जियम की। वहां पे क्या था? उल्टा था। वहां पे हमारे कितने 80% क्या थे? याद करो, याद करो यार, एग्जाम है जल्दी, तुम लोग क्या कर रहे हो। 80% थे अपने फ्रेंच और 20% थे डच। प्रॉपर, अ, पूरे बेल्जियम में कितने थे? 59% थे हमारे डच और 40% थे फ्रेंच। तो 80%, 80% जो हमारे फ्रेंच बोलने वाले थे उन्होंने यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज किया और कहा कि चलो ठीक है इक्वल रिप्रेजेंटेशन दे दो। और पूरे कंट्री में हमारे जो डच बोलने वाले थे उन्होंने कॉम्प्रोमाइज किया कि अच्छा चलो ठीक है सबको इक्वल रिप्रेजेंटेशन दे दो। ये हुआ तो इससे क्या हुआ कि गवर्नमेंट में सबकी इक्वल रिप्रेजेंटेशन हो गई, सबका काम अच्छे से चलने लग गया, कोई दिक्कत नहीं थी। इंश्योर करने के लिए कि ये जो पीस है वो बना रहे, यहाँ पर एक अलग कम्युनिटी गवर्नमेंट बनाई गई जिसमें उनकी कम्युनिटी के लोग वोट देते थे एंड कम्युनिटीज को वो रिप्रेजेंट करती थी। कम्युनिटी गवर्नमेंट, अ, ये इंश्योर करती थी कि कोई, अ, अगर लैंग्वेज रिलेटेड इशू है, कल्चरल रिलेटेड इशू है, एजुकेशनल रिलेटेड इशू है, तो उसको सही करने का काम हमारी कम्युनिटी गवर्नमेंट करने लग गई। तो ये कुछ स्टेप्स थे जो लिए गए जिससे कि ये जो कॉम्प्लिकेटेड दिक्कत थी ये बेल्जियम की वो सही हो गई शांति से। श्रीलंका वालों ने भी तो कुछ स्टेप्स लिए थे कि कानून बना दिया था कि सिंघाला को ऑफिशियल लैंग्वेज कर देंगे, बट क्या हुआ आखिर में भाई झोटा झोटी होने लग गया, लड़ाई होने लग गई। बेल्जियम, बेल्जियम अपना भाई चल गया, वो फेमस था और क्या। सो, ये होती है अपनी अब जो, अब डील करने की, क्या किसने कैसे डील किया, श्रीलंका ने कैसे डील किया, बेल्जियम ने कैसे डील किया। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं क्योंकि एग्जामिनर का ये फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है। पूछ लेता है कि बताओ वेलोनिया रीजन में कौन लोग रहते थे, फ्लेमिश रीजन में कौन लोग रहते थे, कितने परसेंट लोग थे, तो ये सब पूछ लिया जाता है। अब आते हैं हम लोग अपने वर्ड Power Sharing पे। दो केसेस देखे तुमने, दोनों केसेस का क्या रिजल्ट निकला, क्या समझ में आया तुम्हें कि Power Sharing is important. Power को शेयर नहीं करोगे, अगर किसी एक इंसान के हाथ में पावर दे दोगे तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो यहां पर Power Sharing क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये कॉन्फ्लिक्ट को रोकता है। हम लोगों ने पावर शेयर कर दी दोनों कम्युनिटीज के बीच में बेल्जियम में, तो पावर, अ, कोई दिक्कत नहीं आई, कॉन्फ्लिक्ट नहीं हुआ। हमने पावर शेयर नहीं की और सिंघाला वालों ने अपने पास पावर रख दी, तो वहां पे कॉन्फ्लिक्ट हो गया। तो Power Sharing तो सबसे पहले करता है कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व। दूसरा है Power Sharing is a very spirit of democracy. Democracy क्या है, जहां पे हम लोग चूज करते हैं ना अपने लीडर को, तो अगर चूज करने का ऑप्शन ही नहीं रहेगा, सारी पावर एक ही इंसान के पास रहेगी, तो भाई वो डेमोक्रेसी कैसे हुई।
सो डेमोक्रेसी के लिए Power Sharing बहुत जरूरी है, वो उसका ट्रू फॉर्म दिखाती है। और लेजिटिमेट गवर्नमेंट बनने के लिए भी Power Sharing जरूरी है, वरना कोई एक ही गवर्नमेंट सारी पावर लेके बैठी रहेगी तो बाकी जो, बाकी अदर जो, अ, पार्टीज हैं वो सामने नहीं आ पाएँगी। दो रीजंस होते हैं, प्रूडेंशियल रीजन और मोरल रीजन। प्रूडेंशियल मतलब जो एक्चुअली फैक्ट वाले रीजंस हैं, जैसे कि जो हमारा प्रूडेंशियल रीजन होगा कि Power Sharing से बेटर आउटकम निकलेगा। क्यों? क्योंकि पावर शेयर हो जाएगी एंड उससे किसी एक इंसान के पास पावर नहीं आएगी तो डिक्टेटरशिप का खतरा नहीं रहेगा एंड गवर्नमेंट अच्छे से चलती रहेगी। मोरल रीजन क्या है कि यहाँ पे जो Power Sharing है वो बहुत वैल्यूएबल है, क्योंकि इससे हमारी जो, अ, जो हमारी Power Sharing होती है गव-, डेमोक्रेसी में वो टिक पाती है। डेमोक्रेसी में सबको फिर बोलने का अधिकार मिल पाता है क्योंकि किसी एक के पास पावर नहीं रहती, कोई एक सर्वे सर्वा नहीं रहता है। अब यहाँ पे हम लोग को एक खलील्स डिलेमा दिया गया है, तुम लोग पॉज करके पढ़ सकते हो। इससे क्वेश्चंस तो मैंने देखा नहीं है, क्या पता पुराने जन्म के पाप की वजह से क्वेश्चंस आ जाएँ, बट इससे आता नहीं है, ये बस पढ़ने के लिए, तो आराम से पढ़ सकते हो, कोई टेंशन नहीं। फॉर्म्स ऑफ Power Sharing, हम लोग अभी एग्जाम से एक दो दिन पहले तो बस वही पढ़ेंगे ना जो एग्जाम में आ रहा है। So Power Sharing, forms of Power Sharing, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आते हैं। पहला है तुम्हारा among different organs of government. Power Sharing के अलग-अलग फॉर्म हम लोग पढ़ेंगे, तो उसमें सबसे पहला है different organs of government. Organs क्या होते हैं तुम्हारे पास, कौन-कौन से ऑर्गन है? दिल है, किडनीज है, लंग्स है, ये सब ऑर्गन है ना, सबकी इक्वल इंपॉर्टेंस है, कोई एक भी अगर डैमेज हो जाए तो लाइफ पॉसिबल है क्या? नहीं। तो इसमें सबके पास इक्वल पावर रहती है, Power Sharing में सबके पास इक्वल पावर रहती है और उसे हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर कहा जाता है। हॉरिजॉन्टल मतलब ये देखो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल, यहाँ पे जितने डिस्ट्रीब्यूशन होंगे हॉरिजॉन्टली होगी। तो अगर ये हम लोग पावर का अगर चार्ट बनाए तो सब एक ही लेवल पे हैं, हॉरिजॉन्टली सब लोग फर्स्ट फ्लोर पे हैं तो सब फर्स्ट ही फ्लोर पे हैं, टेंथ फ्लोर पे हैं तो सब टेंथ ही फ्लोर पे हैं, सबकी पावर एक समान है, कोई ऊपर नीचे नहीं है। इसे हम लोग इसी वजह से हॉरिजॉन्टल कहते हैं, हॉरिजॉन्टल लेटा हुआ, ठीक है। अब है Power Sharing can be, uh, shared among different levels of government, ठीक है। पहले ऑर्गन्स देख लो, ऑर्गन्स क्या हैं? ऑर्गन्स हैं हमारा जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव। तो हमारा क्या है, जुडिशरी जिसमें कानून वगैरह बना दिया हम लोगों ने, उनको एक पावर में रख दिया, एक इक्वल रिप्रेजेंटेशन दे दिया। फिर लेजिस्लेचर बना दिया जिसमें, अ, एग्जीक्यूटिव, अ, मतलब जो काम करती है उसको रूल्स एंड पॉलिसीज बनाने का काम हमने लेजिस्लेचर को दे दिया। एग्जीक्यूटिव बना दिया, एग्जीक्यूटिव में आ गया हमारे प्राइम मिनिस्टर, उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, और फिर इसके बाद पुलिस आ गई उसमें। तो इससे जो हमारा एग्जीक्यूशन है, जो लॉज का एग्जीक्यूशन है, वो एग्जीक्यूटिव से होता है। तो तीन हम लोगों ने बना दिया, तीनों एक दूसरे के पावर को जज, चेक एंड बैलेंस करते रहते हैं। जुडिशरी इसमें सबको सुपरवाइज करती रहती है कि सब कॉन्स्टिट्यूशन के, अ, अकॉर्डिंग हो रहा है कि नहीं। Power Sharing among different, uh, लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट में क्या होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, इसे हम लोग बना देते हैं, ठीक है। इसे फेडरल गवर्नमेंट भी कहा जाता है क्योंकि आ, हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ रहे होंगे कि क्यों इसे कहा जाता है, ठीक है। तो आ, इसे वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर कहेंगे क्योंकि अगर पावर का हम लोग एक चार्ट बनाएं तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट सबसे ऊपर रहेगी क्योंकि उसके पास सबसे ज्यादा काम भी रहता है, सबसे ज्यादा पावर भी रहती है, उसके पास सबसे ज्यादा पैसा भी रहता है। फिर स्टेट गवर्नमेंट रहेगी, फिर इसके नीचे अगर कोई लोकल गवर्नमेंट है तो लोकल गवर्नमेंट रहेगी। तो ये लोग एक लेवल पे नहीं है, इनके पावर के लेवल अलग अलग हैं, इसी वजह से ये वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर है कि मतलब ऊंचे गवर्नमेंट को ऊंचा पावर, फिर नीचे गवर्नमेंट को नीचा पावर। तो ये वर्टिकली यहाँ हम लोगों ने पावर को डिवाइड किया है। थर्ड, Power Sharing हम लोग सोशल ग्रुप्स में भी देखते हैं। देखो डेमोक्रेसी में अलग-अलग टाइप के लोग रहते हैं, अलग-अलग कम्युनिटीज रहती हैं। तो कई बार क्या होता है कि जो हमारे जो ऐसे लोग हैं जिनको रिप्रेजेंटेशन उतना नहीं मिल पाया पार्लियामेंट में, उनको भी तो न्याय चाहिए, उनके साथ कोई दिक्कत हुई तो उनकी आवाज कौन उठाएगा। तो यहाँ पे हमें सोशल ग्रुप्स देखने को मिलते हैं। एक पार्टिकुलर कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए कुछ ग्रुप सामने आते हैं जो प्रेशर बनाते हैं गवर्नमेंट में उनके लिए काम करने के लिए। तो सोशल यहाँ पर जो हमारे ग्रुप्स रहते हैं वो भी, उनके पास भी पावर रहती है कि वो सामने आए और विरोध करें गवर्नमेंट का, कोई अपनी जो बातें हैं वो कहें, उनको स्टेज मिल जाता है प्रॉपर। तुम लोग देखते हो अलग-अलग ट्राइबल कम्युनिटीज कुछ-कुछ टाइम पे अपना मोर्चा निकालते रहते हैं, रैलीज निकालते रहते हैं, जिससे कि उनका जो रिप्रेजेंटेशन है वो ना छिने, उनका जो बात है वो सुना जाए। तो इसका हक है उन्हें और ये हक उन्हें देता है Power Sharing, जो कि है उसका थर्ड फीचर, ठीक है। चौथा फीचर क्या है कि Power Sharing में हम लोग Political Parties हैं, हमारे पास प्रेशर ग्रुप्स और मूवमेंट्स हैं। प्रेशर ग्रुप्स क्या होते हैं, जो बेसिकली कुछ लोग मिलके सरकार पे किसी काम के लिए प्रेशर बनाते हैं कि भाई आपने ये काम गलत किया। जैसे कि आ, हम लोग को देखने को मिलता है कि कुछ कुछ जगहों पे आ, किसान के लिए बिल्स आए थे, उनमें जो किसान थे, जो फार्मर्स थे, उन्होंने प्रोटेस्ट किया था। तुम्हें पता है वो कौन से ग्रुप थे, कौन से पार्टी से थे? नहीं, उनका कोई पार्टी या फिर उनको चुनाव नहीं लड़ना था, उन्होंने उन्हें अपनी बात रखनी थी सरकार के सामने कि हमें ये दिक्कत है। तो उन्होंने प्रेशर क्रिएट किया सरकार पे और आखिर में क्या हुआ, वो जो बिल था उसे वापस ले लिया गया। सो Power Sharing में प्रेशर ग्रुप का ये काम होता है। मूवमेंट, उसे हम लोग मूवमेंट भी कहते हैं। कई मूवमेंट्स चलते हैं जिससे कि सरकार का जो ध्यान है उन दिक्कतों पे आए। पॉलिटिकल पार्टी तो तुम लोग जानते ही हो, इसके बारे में हम लोग आगे भी पढ़ रहे होंगे। पॉलिटिकल पार्टी बेसिकली ऐसे ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जिनकी सेम आइडियोलॉजी होती है और जो चुनाव लड़ना चाहते हैं, ठीक है। सो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट काम हम लोगों ने देख लिए। क्वेश्चन आते कौन कौन से हैं, देखो क्वेश्चन आते हैं कि बताओ फॉर्म्स ऑफ Power Sharing क्या क्या है, ठीक है। और इसके बाद आता है हमारा Power Sharing होता कैसे है, Power Sharing के डिफरेंट फीचर्स बता दो। तो ये जो चार पांच पॉइंट्स मैंने बताए वो लिख देना। कई भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ Power Sharing क्यों डिजायरेबल है, तो उसके दो तीन पॉइंट्स लिख देना, प्रूडेंशियल रीजंस लिख देना, फिर इसके बाद मोरल रीजन लिख देना। कई बार क्वेश्चन आता है बेल्जियम और श्रीलंका का केस बताओ, क्या हुआ था, क्या सीन था, उसको बता देना। और इसके साथ तुम्हारा कोई भी क्वेश्चन आएगा वो तुम बना लोगे।
क्योंकि तुम्हारा बेसिक क्लियर हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर। हे एवरीवन, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं Federalism. भैया Federalism क्या है, Federalism होता क्या है, ये बताने की जरूरत है क्या? चलो बता देता हूं फिर भी, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं। Federalism में बेसिकली हम लोग अपनी गवर्नमेंट जो है वो अलग-अलग लेवल्स में बनाते हैं। हम लोगों ने पिछले अभी चैप्टर में क्या पढ़ा कि वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर करते हैं ना हम लोग, कि ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर स्टेट गवर्नमेंट, फिर नीचे लोकल गवर्नमेंट बना देते हैं। इसी करने को ही हम लोग Federalism बोलते हैं। जिस कंट्री में ये हो रहा होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट है, फिर स्टेट गवर्नमेंट्स है, फिर आगे नीचे लोकल गवर्नमेंट्स है, उसे हम लोग फेडरल कंट्री कहते हैं। Federalism is a system of government in which the power is divided between a central authority and various constituent units of the country, मतलब स्टेट गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट। तो इसे ही हम लोग कहते हैं Federalism. इंडिया में Federalism फॉलो होता है, रशिया में Federalism फॉलो होता है, कनाडा में, यूनाइटेड स्टेट्स में, ब्राजील में, साउथ अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, इन सब जगहों पे Federalism फॉलो किया जाता है। मतलब स्टेट गवर्नमेंट है, फिर इसके नीचे, अ, उससे, उसके ऊपर हमारी मेन एक सेंट्रल गवर्नमेंट है। इससे फायदा क्या होता है, इसके फीचर्स क्या-क्या हैं, ये चलो देख लेते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तुम्हारे लिए डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं एग्जाम में। तो पहला, Federalism का क्या फीचर है, इसमें टू और मोर लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती है। टीयर्स इसको बोला जाता है, टायर मत पढ़ना, टीयर होता है। तो टू मोर और टू या फिर उससे ज्यादा लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती है। सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, इतना है तो भी फेडरल कंट्री कह सकते हैं, नीचे लोकल गवर्नमेंट है तो वाह भाई क्या बात है, ताली बजाओ और इसको फेडरल कंट्री बोल दो। दूसरा point, different tiers of government जो है उनके पास उनका ओन जुरिस्डिक्शन है, specific matter, specific taxation administration के लिए, मतलब उनको पता है उनको क्या काम है, उनका काम डिफाइन किया गया है कि भाई तुम्हारा ये काम है, तुम्हारा ये काम है, तुम ये करोगे। ये नहीं कि एक दूसरे के लिए वो लोग एक ही दूसरे से काम करने के लिए उलझते रहे कि भाई मेरा काम क्या है, ये तो मेरा काम था, तुमने क्यों कर दिया। सो स्पेसिफिक जुरिस्डिक्शन रहता है उन जो गवर्नमेंट है उनका, ठीक है। और वो दोनों लोग, दोनों गवर्नमेंट सेम सिटीजन्स को रूल करते हैं। हम लोग गवर्नमेंट नेशनल जो, जो तुम्हारी यूनियन गवर्नमेंट है, हम लोग उनके भी, अ, सिटीजन्स हैं, एंड जो तुम्हारी स्टेट गवर्नमेंट है उनके भी सिटीजन्स हैं। दोनों का, अ, ये जिम्मेदारी है कि तुम्हारे लिए लॉज वगैरह बनाए। तो अब दोनों अगर तुम्हारे लिए ही लॉज बना रहे हैं तो कैसे डिसाइड होगा कि कौन कैसा लॉ बनाएगा? तो पॉलिसीज वगैरह डिसाइड करने के से पहले यहाँ पर उनका काम डिसाइडेड रहता है कि भाई तुम इस काम में अपनी पॉलिसी बनाना, तुम इस काम में पॉलिसी बनाना। आगे हम लोग देखेंगे कि वो काम कैसे डिसाइड होते हैं। थर्ड पॉइंट में यही है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा, उसने ये स्पेसिफाई कर दिया है कि कौन-कौन से काम तुम लोग करोगे।
ठीक है, कौन कौन से काम कौन सी गवर्नमेंट करेगी, उसके लिए लिस्ट बनाई गई है, जिसे हम लोग कहते हैं यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। चलो जल्दी जल्दी से उसे भी पढ़ लेते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा है कि तुम्हारा जो काम है वो ऑलरेडी डिसाइडेड होना चाहिए। तो जो यूनियन गवर्नमेंट के काम है वो यूनियन लिस्ट में आते हैं। यूनियन लिस्ट क्या-क्या काम करेगी, इसका एग्जाम्पल तुम्हें पता होना चाहिए। जैसे कि, अ, यूनियन गवर्नमेंट क्या करती है, वो डिफेंस के काम करती है, वो टैक्सेशन करती है, वो क्या करती है, वो फॉरेन अफेयर्स देखती है। हम्म, हम्म, फॉरेन अफेयर्स, हाँ। सो ये हमारे तीन मेजर काम हो गए। इसके बाद में हम लोग को देखना है स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट क्या क्या काम करती है। वेट, मैं इरेज कर लेता हूँ यहाँ पे।
अच्छा ठीक है।
स्टेट गवर्नमेंट जो काम करती है ना, उसको स्टेट लिस्ट में रखा जाता है। स्टेट लिस्ट में क्या क्या आ जाएगा, स्टेट लिस्ट में क्या आएगा, स्टेट की पुलिस आती है। स्टेट लिस्ट में क्या क्या आ जाएगा, स्टेट हाईवेज बनाना। और स्टेट के क्या क्या काम रहेंगे, स्टेट के क्या क्या काम रहेंगे, स्टेट, स्टेट लेड इंस्टीट्यूशंस बनाना, जैसे हॉस्पिटल्स वगैरह हो गए, ठीक है। सो यहाँ पर ये स्टेट के कुछ काम हो गए, दो तीन काम हो गए, आगे चल के हम लोग उनको डिटेल में भी देख रहे होंगे। अब ऐसे काम भी होते हैं जो दोनों लोगों को करने रहते हैं, जिसे हम लोग कंकरेंट लिस्ट बोलते हैं। कंकरेंट लिस्ट क्या होता है, बेसिकली वो ऐसे काम होते हैं जो दोनों लोग करते हैं, जैसे कि पढ़ाई, एजुकेशन। एजुकेशन दोनों लोगों की जिम्मेदारी होती है कि भाई तुम फोकस करो कि एजुकेशन सबको अच्छे से मिले। तो उसके लिए क्या हम लोग देखते हैं कि जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अपने स्टेट boards चलाती है, CBSE, अ, cbse तो हमारा यूनियन हो गया, आईसीएसई बोर्ड हो गया, जैक बोर्ड हो गया, ये सब स्टेट गवर्नमेंट के boards हैं। तो इसी वजह से तुम लोग देखोगे कि स्टेट स्कूल्स भी रहते हैं, जो स्टेट गवर्नमेंट है वो अपने लिए लोकल स्कूल्स खुलवाती है जिससे वो अपने बच्चों की पढ़ाई करवा पाए, अपने स्टेट के बच्चों की। और यूनियन है, यूनियन गवर्नमेंट में तुम लोग को देखने को मिलता है CBSE बोर्ड। CBSE बोर्ड में तुम्हें, जो तुम किसी भी स्टेट में हो, अगर तुम CBSE बोर्ड वाले स्कूल में पढ़ रहे हो तो तुम्हारा मतलब कि एक नेशनल गवर्नमेंट के तुम अंडर में पढ़ रहे हो। एनसीईआरटीज वगैरह इसी वजह से यूनियन गवर्नमेंट हर साल निकालती है, अपडेट करती है, ठीक है। तो ये एजुकेशन दोनों लोगों का काम हो गया। इसके साथ साथ में और क्या तुम्हारे दिमाग में आ रहा है, मेडिसिन्स, मेडिसिन्स, मेडिकल फैसिलिटीज, ये दोनों का काम होता है। इसी वजह से तुम लोग देखोगे कि नेशनल कई एम्स वगैरह खो, खोले जा रहे हैं हर जगह पे। एंड स्टेट गवर्नमेंट के अपने स्टेट हॉस्पिटल्स होते हैं, यूनियन गवर्नमेंट के अपने अपने हॉस्पिटल्स होते हैं जो वो लोग हर जगह खुलवाती है जिससे मेडिकल फैसिलिटीज मिल पाए, ठीक है। सो, यहाँ पर स्टेट और यूनियन लिस्ट के दोनों के काम जहाँ मेंशन होते हैं वो कंकरेंट लिस्ट होती है। ये तीनों लिस्ट जो हमारी जुडिशरी है वो एकदम चेक एंड बैलेंस करके रखती है कि हाँ तीनों के क्या-क्या काम है, तीनों को तीनों के काम बताती रहती है, जिससे कि जो हमारा कोई, अ, ऐसा ना हो कि दो कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो जाए कि भाई तुम्हें, मुझे इस चीज में काम करना था, तुमने क्यों कर दिया।
ये कंफ्लिक्ट ना हो, इसी वजह से ये तीन लिस्ट बनाई गई हैं। मुझे लगता है तुम्हें अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है तो वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके देख सकते हो, आ जाएगा। ठीक है, ग्रेट। अब आते हैं हम लोग फोर्थ पॉइंट में, जो कि है can not be unilaterally changed, जो है कॉन्स्टिट्यूशन हमारा। जो कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल प्रोविजंस हैं वो कोई एक गवर्नमेंट नहीं चूज कर सकती है, बदल नहीं सकती है। यूनियन गवर्नमेंट को मन किया कि किसी दिन वो स्टेट के रिगार्डिंग जितने भी लॉज हैं वो हटा दे, तो अगर कोई फंडामेंटल प्रोविजन है वो कॉन्स्टिट्यूशन का जिससे कॉन्स्टिट्यूशन की जो स्ट्रक्चर है उस पर कोई फर्क पड़ रहा है, मान लो राइट टू एजुकेशन हटाना चाह रही है यूनियन गवर्नमेंट, तो वो अकेले नहीं हटा पाएगी यूनियन गवर्नमेंट, और जितने भी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनकी इजाजत लेनी पड़ेगी उसे, अगर कोई भी वो फंडामेंटल चेंज करना चाहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में तो। ठीक है। और इसके बाद में जो हमारा हाई कोर्ट है, जो सुप्रीम कोर्ट है, वो हमेशा एक जज का काम करता है, एक अंपायर का काम करता है, जो देखता रहता है कि ये दोनों गवर्नमेंट्स काम कर रही हैं कि नहीं, वो दोनों आपस में लड़ने में तो बिजी नहीं है। क्योंकि कई बार क्या होता है, स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट की आइडियोलॉजीज डिफरेंट होती हैं। जैसे वेस्ट बंगाल में जो ममता बनर्जी जी की सरकार है, उसमें तुम लोग देखोगे उनकी आइडियोलॉजी बहुत ही अलग है, एंड यूनियन गवर्नमेंट में पीएम मोदी की सरकार है, उनकी आइडियोलॉजी बहुत अलग है। दोनों लोग फिर भी काम कर रहे हैं ना। कहीं कहीं कभी तुमको दंगा सुनने को मिला ऑफिशियली टीवी पर, डिबेट्स वगैरह में तो अलग बात है, बट तुम्हें ऑफिशियली गवर्नमेंट लेवल पर कोई दंगा, कोई लड़ाई देखने को नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं होगा कि कोई भी प्रोटोकॉल फॉलो नहीं किया जा रहा है। ठीक है, तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। इन केस अगर लड़ाई भी होती है तो हाईएस्ट कोर्ट हमारा सुप्रीम कोर्ट अंपायर की तरह काम करता है, वो दोनों की लड़ाई को सुलझाता है। ठीक है। सिक्स्थ, फाइनेंशियल ऑटोनॉमी। इसमें यह नहीं है कि भाई किसी से पैसा तुम मार के, लाठी मार के, डंडे मार के किसी से भी पैसा कितना भी ले ले रहे हो। तुम्हारी प्रॉपर जो अर्निंग सोर्स है वो डिफाइंड रहेगी कि तुम्हें पैसा कहाँ से मिलेगा। अगर टैक्स का पैसा है तो किस, कौन सा टैक्स है, उसका पैसा कहाँ जाएगा, किसको मिलेगा। तुम अगर आ, कोई काम कर रहे हो, बिजली का बिल अगर तुम भर रहे हो तो वो उस बिजली के बिल का पैसा किसको मिलेगा, ये सब डिफाइंड है। सबका जो सोर्सेज ऑफ इनकम है वो डिफाइंड है हर एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट के लिए, जिससे कि उन्हें लड़ना ना पड़े पैसों को लेके कि तुमने तो मेरा पैसा खा लिया, तुमने तो मेरा पैसा खा लिया। जब डिफाइंड रहेगा तो कोई लड़ाई नहीं, झगड़ा नहीं होगी, दोनों को पता रहेगा कि हमें पैसा कहाँ से लेना है, कहाँ से हमारी अर्निंग सोर्स रहेगी। सातवां रीजन देखो, यहाँ पर जो हमारी फेडरल सिस्टम में जो हमारी कंट्री है उसको एक रखने का काम किया जाता है। ये नहीं कि कभी स्टेट गवर्नमेंट को लगे कि नहीं अब हम लोग को अलग कंट्री बनानी है, ऐसा नहीं होता है। ये जो फेडरल कंट्री होती है वो यूनाइटेड होती है, वो हर एक प्रोविजंस को ध्यान में रख के जो भी लॉज बनाती है वो हर एक डाइवर्सिटी को ध्यान में रख के लॉज बनाती है। तुम लोग देखोगे कि किसी भी किसी भी कंट्री में अगर Federalism अच्छे से ना चल रहा हो ना, तो वो कुछ समय में कंट्री टूट जाती है। क्यों? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट में प्रेशर रहता है कि भाई सेंट्रल हमारी गवर्नमेंट है, वो तो उसको तो नहीं पता होगा ना कि तुम्हारे जो बगल में कोई अगर कोई लोकल प्रॉब्लम है तो तुम्हारे मोदी जी को तो पता नहीं होगा। तो इसी वजह से स्टेट गवर्नमेंट्स बनाई जाती हैं। स्टेट गवर्नमेंट भाई अपना जो लोकल इश्यूज हैं, लोकल प्रॉब्लम्स हैं, उन पे वर्क कर रही होती है, उनको देख रही होती है, उनको फिक्स कर रही होती है। तो स्टेट गवर्नमेंट स्टेट के लोगों का लोकल इश्यूज का आ, मतलब ध्यान रखती है और यूनियन गवर्नमेंट पूरे कंट्री का ध्यान रखती है, एक्सटर्नल्स देखती है कि एक्सटर्नल अफेयर्स कैसे हैं, उस, उसको मेंटेन करती है, डिफेंस देखती है, नए नए इक्विपमेंट्स, नए नए आर्मर्स खरीदती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर जब काम डिवाइड हो जाता है तो हर एक गवर्नमेंट अपना काम अच्छे से कर पाती है, इससे यूनिटी मेंटेन होती है। ये लोग, ये दोनों लोग स्टेट और यूनियन गवर्नमेंट दोनों यूनिटी की बात करते हैं, दोनों देश को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, दोनों देश को एक रखने की बात करते हैं। सो, इससे जो रीजनल जो डाइवर्सिटीज हैं उनको लेफ्ट आउट फील नहीं होता है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट, अगर सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट होती तो क्या पता उसकी कोई ऐसी आइडियोलॉजी होती जो कुछ डाइवर्सिटी के जो कुछ कम्युनिटी हैं, छोटी मोटी माइनॉरिटी कम्युनिटी हैं, उनके लिए फायदेमंद नहीं होती, उनको अच्छा नहीं लगता। तो सिर्फ एक गवर्नमेंट होती तो ये दिक्कत होती। अब हमारे पास स्टेट गवर्नमेंट भी है, तो स्टेट गवर्नमेंट में जब इलेक्शंस होते हैं तो वहाँ स्टेट के लोग ही तो बेसिकली वोट दे के अपने लीडर्स को चुनते हैं, तो उन्हें भी रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है, माइनॉरिटीज को भी रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है, किसी पार्टिकुलर एरिया की जो माइनॉरिटीज है उन्हें मिल जाता है। इसी वजह से तुम लोग देखोगे रीजन वाइज तुम लोग को चीफ मिनिस्टर्स बदले बदले मिलेंगे। जैसे झारखंड में मोस्टली कोई ट्राइबल मिनिस्टर्स बनते हैं, ट्राइबल लीडर्स सामने आते हैं, ट्राइबल चीफ मिनिस्टर्स बनते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे ट्राइबल कम्युनिटी के लोग हैं। भले ही सिर्फ झारखंड में, सिर्फ वो झारखंड में है, पर क्योंकि वो झारखंड में है और झारखंड की गवर्नमेंट बन रही है तो उनका रिप्रेजेंटेशन बढ़ जाता है, वो लोग अपना चीफ मिनिस्टर बना लेते हैं। एंड फिर एज अ नॉर्मल अगर हम लोग देखें तो वो चीफ मिनिस्टर सबके लिए काम करता है, अगर आइडियली हम लोग देखें तो उसे सबके लिए काम करना चाहिए। ऐसे ही अगर हम लोग बात करें कि अगर ये ना होता, स्टेट गवर्नमेंट ना होता, सिर्फ यूनियन गवर्नमेंट होता, तो तुम्हें क्या लगता है कि जो एक पार्टिकुलर स्टेट के कुछ ट्राइबल्स लोग मिलके नेशनल लेवल पर गवर्नमेंट बनाते वक्त कोई भी अपना योगदान दे पाते, उनका रिप्रेजेंटेशन हो पाता क्या? क्योंकि वो तो बस नेशनल पॉपुलेशन में तो वो सिर्फ कुछ परसेंट ही हैं। इसी वजह से Federalism बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसका एक ये भी फीचर है जो यूनिटी को बढ़ाता है और जो माइनॉरिटीज है उनकी बात को रखता है Federalism के थ्रू। ठीक है, Federalism दो टाइप का होता है। पहला coming together federation and holding together federation. ये जो इतनी सारी राम कहानी मैंने बताई कि Federalism बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है वो है, इससे यूनिटी बनती है, ये फीचर्स जो हम लोगों ने देखे, तो इससे हम लोग को पता चल गया कि Federalism इंपॉर्टेंट है।
अलग अलग स्टेट्स होना इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग को दो टाइप के पूरे वर्ल्ड में दिखते हैं Federalism के एग्जाम्पल, जिसमें या तो एक कंट्री अपने आप को स्टेट्स में डिवाइड करती है, अपने अंदर ही अलग अलग स्टेट बना लेती है, या फिर कुछ छोटे छोटे स्टेट्स मिलकर, छोटे छोटे स्टेट्स मिलकर अपने आप को एक कंट्री घोषित कर देते हैं। दो केसेस होते हैं। USA, United States of America, United States of America, America के यूनाइटेड स्टेट्स मिलके आके एक साथ मिलकर अपने आप को कंट्री घोषित करते हैं यूएसए। वहाँ पे उनका एक यूनियन गवर्नमेंट होता है और यूनियन गवर्नमेंट फिर विदेशी जो एक्सटर्नल अफेयर्स हैं और सारे यूनियन गवर्नमेंट के काम करते हैं। तो हमारा जो ऐसी टाइप की गवर्नमेंट है जो अपने आप को, जो अपने आप को छोटे छोटे स्टेट्स को मिलाकर एक बड़ा स्टेट, एक बड़ी कंट्री बना देती है, बड़ी कंट्री घोषित करती है, उसे हम लोग कहते हैं कमिंग टुगेदर फेडरेशन। ये लोग पास आ रहे हैं ना, पास आ रहे हैं, कमिंग आ रहे हैं ना, मिल रहे हैं ना, तो उसे हम लोग कहते हैं कमिंग टुगेदर फेडरेशन। और कुछ कंट्रीज होती हैं जो अपनी बड़ी सी कंट्री को, अखंड कंट्री को छोटे छोटे टुकड़ों में बांट लेती है, स्टेट्स बना लेती है। उसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा इंडिया। इंडिया में हम लोग आज़ाद हैं, हम लोग बहुत ही अखंड भारत कहते हैं, पर हम लोग अपने आप को छोटे-छोटे स्टेट्स में डिवाइड कर लेते हैं, जिससे जो ये Federalism है वो अच्छे से हो पाए, वो अच्छे से चल पाए, काम हो पाए, स्टेट्स गवर्नमेंट बन पाए। तो यहाँ पर ऐसे कंट्री को कहा जाता है होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन, जो अपने आप को, अपने आप को बांट रही है, अपने आप के अंदर अपने छोटे-छोटे स्टेट्स बना ले रही है। ठीक है, सो होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन और कमिंग टुगेदर फेडरेशन, ये तुम्हें पता होना चाहिए। अब इंडिया एक फेडरल कंट्री कैसे है, तो ये जो सात पॉइंट मैंने तुम्हें बताए ना, वो सारे पॉइंट फॉलो होते हैं इंडिया में, इसी वजह से ये फेडरल कंट्री है। सा, सातों पॉइंट अच्छा आराम से लिख सकते हो। इंडिया में यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और कंकरेंट लिस्ट है। जो मैंने बताया ना कि हर कंट्री का, हर कंट्री के जो वर्क्स है, हर गवर्नमेंट के, हर लेवल ऑफ गवर्नमेंट के वर्क्स डिफाइन होने चाहिए, तो यहाँ पे हैं। यूनियन लिस्ट में सारे काम रहते हैं जो यूनियन गवर्नमेंट करेगी, banking, foreign affairs, communication, currency, defence, ये सब काम होते हैं। स्टेट गवर्नमेंट के क्या होते हैं, police, trade, commerce, agriculture, irrigation, ये स्टेट गवर्नमेंट के काम होते हैं। कंकरेंट में दोनों हो जाते हैं। कंकरेंट में education, forest, trade union, marriage, adoption, succession, इन सब के पे दोनों लोग करते हैं, दोनों गवर्नमेंट काम करती है। ठीक है, तो बेसिकली हमारी गवर्नमेंट में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने ये काम तो कर दिया है कि सबको अलग-अलग काम डिफाइन कर दिए। तो हमारा ये जो फीचर था ना कि अलग-अलग काम होते हैं, इनके डिफाइन होते हैं, थर्ड और फोर्थ फीचर, वो हमारा टिक हो गया। इसी वजह से हम लोग फेडरल कंट्री हैं। पहला भी फीचर टिक हो गया क्योंकि हमारे पास अलग-अलग लेवल है, दूसरा भी टिक हो गया क्योंकि सबके काम डिफाइंड है, तीसरा भी टिक हो गया हमारे पास सुप्रीम कोर्ट है, चौथा भी टिक हो गया, पांचवा भी टिक हो गया, छठवां भी टिक हो गया। हम लोग का स्पेशल सोर्सेज हैं कि कौन सी गवर्नमेंट कहाँ से पैसे इकट्ठा करेगी। आखिरी पॉइंट भी टिक हो गया, हम लोग एक दूसरे को कहते हैं कि हमारा भारत महान है, सारी गवर्नमेंट कहती है हमारा भारत महान है। So in case of any conflict हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है वो बीच में आ जाती है और सारे कन्फ्लिक्ट्स को दूर कर देती है। तो ये जो सातों पॉइंट है वो हम लोगों ने देखे कि ये टिक हो जा रहे हैं हमारी इंडिया के लिए, इसी वजह से ये सात पॉइंट मिलके हमारी कंट्री को फेडरल कंट्री बनाते हैं। तो इसका ध्यान रखना। अब यहाँ पर आते हैं हम लोग को कि Federalism प्रैक्टिस कैसे होता है, Federalism चलता कैसे रहता है, क्यों वो खत्म नहीं होता। तो जो हमारी गवर्नमेंट है, जो हमारी डेमोक्रेसी है, वो ये इंश्योर करती है कि Federalism चलती रहे, क्योंकि उससे Federalism से डेमोक्रेसी में बढ़ोतरी होती है, डेमोक्रेसी और मजबूत बनती है। तो उसके लिए लिंग्विस्टिक स्टेट्स को देखा जाता है। हम लोग आज़ादी के बाद, आज़ादी के बाद हम लोगों ने देखा जब हमें स्टेट्स बनाने थे तो हम लोगों ने देखा कि अब क्या, किस चीज़ के वजह से हम लोग स्टेट्स को डिवाइड करें, हम लोग कौन से बेसिस पे स्टेट्स को डिवाइड करें, कौन से बेसिस पे स्टेट्स को इकट्ठा रहने दें। तो हम लोगों ने देखा कि लोग Religion, Religion उस टाइम पे उतना प्रोमिनेंट था नहीं, क्योंकि Religion के बेसिस पे ही हमारा देश डिवाइड हुआ था इंडिया और पाकिस्तान में। तो हम लोगों ने क्या किया कि जो लैंग्वेजेस हैं उनके बेसिस पे स्टेट्स को डिवाइड करना स्टार्ट किया। इससे क्या हुआ कि लोगों में एक यूनिटी आई। जैसे अगर तुम हिंदू और मुस्लिम करके डिवाइड करते, हिंदू और मुस्लिम के नाम पे डिवाइड करते, ठीक है, तो अगर मान लो किसी इलाके में, क्योंकि हमारा भारत में अलग-अलग टाइप के लोग हैं, डाइवर्सिटीज इतनी ज्यादा है कि हिंदू मुस्लिम के अलावा भी और पचहत्तर Religion तुमको छोटे-छोटे मिल जाएंगे। तो अगर तुमने Religion के बेसिस पे डिवाइड किया तो ये जो पचहत्तर छोटी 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 डाइवर्सिटीज हैं वो बुरा मान जाएंगी, उनको दिक्कत होगी। और अगर मान लो तुमने ये देखा कि भाई यूपी में हिंदूज ज्यादा हैं और फॉर एग्जांपल यूपी में 95% हिंदूज हैं, अगर 95% के बेसिस पे तुमने यूपी को एक अ, हिंदू स्टेट्स कहा और ये कहा कि अब यूपी को हम लोग अलग कर देंगे क्योंकि उसमें हिंदूज हैं, तो जो पाँच परसेंट इसमें मुस्लिम्स हैं वो तो जिंदगी भर ये तुम्हारी ये जो बिट्रेयल है उसके खिलाफ रहेंगे ना कि तुमने हिंदू स्टेट इसको कैसे कह दिया, अ, हम तो मुस्लिम्स हैं। और यहाँ की जो गवर्नमेंट बनेगी वो भी हमेशा कहेगी कि देखो हम लोग हिंदू हैं, हम लोग हिंदुओं के, अ, हिंदू के जो दिक्कतें हैं उनको सामने लाएंगे, तो मुस्लिम्स लोग ऑफेंड हो जाएंगे, ठीक है। इसी वजह से हम लोगों ने लैंग्वेज को बेसिस बनाया कि भाई लैंग्वेज है किसी इलाके में, मान लो तमिल है, तमिलनाडु है, वहां पे मैक्सिमम लोग तमिल बोल रहे हैं, तो क्योंकि मैक्सिमम लोग तमिल बोल रहे हैं, क्योंकि उसमें वहां पे तमिल बहुत जोरों शोरों से चल रही है, सब लोगों ने तमिल को एक्सेप्ट करके रखा हुआ है, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो चाहे कोई भी छोटी मोटी कम्युनिटी हो, तो वहां पे क्या हो रहा है, वहां पे लोगों को एक यूनिटी दिख रही है अपने अंदर कि हाँ मैं भी तमिल बोल रहा हूँ, वो भी तमिल बोल रहा है। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि इसी बेसिस पे हम लोगों ने डिवाइड किया। नागालैंड उसका आ, काफी अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा, उत्तराखंड, झारखंड, इन सबको डिवाइड किया गया, ठीक है।
सो लैंग्वेज के बेसिस पे भी हम लोगों ने डिवाइड किया एंड uh, हम लोगों ने कल्चरल बेसिस पे भी डिवाइड किया कि अच्छा किस जगह पे कौन कौन से कल्चर फॉलो हो रहे हैं। अगर uh, वो इम्पोर्टेंट है तो हम लोग उसके बेसिस पे भी डिवाइड कर देते हैं। जैसे नागालैंड में नागा कम्युनिटी के लोग ज़्यादा थे तो हम लोगों ने वहाँ की जो एथनिक कंपोजिशन थी उसे समझ के एक स्टेट बना दिया, ठीक है। ग्रेट। इस चीज़ से हम लोग डिवाइड करते हैं कल्चर से, ज्योग्राफी से भी हम लोग कई बार अपने स्टेट्स को डिवाइड कर देते हैं कि भाई कौन सा स्टेट है जहाँ पे सिर्फ आ, अगर हम लोग का अलग-अलग बहुत सारे आ, पहाड़ है जहाँ पे बहुत सारी ठंडी पड़ती है जहाँ पे, तो उसे हम लोगों ने हिमाचल प्रदेश कह दिया कि हाँ वो हिम के आंचल में है, उसे हिमाचल प्रदेश कह दिया गया, ठीक है। ज्योग्राफी के हिसाब से पाँच नदियाँ जिसे घेरे हुए हैं उसको हम लोगों ने अलग करके पंजाब कह दिया, ठीक है। तो हम लोगों ने अलग अलग डाइवर्सिटीज के हिसाब से किया, कल्चर के वजह से, एथनिसिटी की वजह से, ज्योग्राफी के वजह से, Religion की वजह से कभी नहीं किया। ये अपने दिमाग में रखना, आंसर में बह बह के ये मत लिख देना कि Religion की वजह से भी हम लोगों ने किया है डिवाइड अपने स्टेट को, नहीं, कभी नहीं। तो मैंने इतनी ऊपर ये जो कहानी सुनाई वो इसी वजह से थी कि तुम Religion ना लिख पाओ, क्योंकि Religion के बेसिस पे सिर्फ हमारा ये पाकिस्तान इंडिया का मोस्टली डिवीजन हुआ था, तो इसी वजह से स्टेट्स का डिवीजन कभी नहीं किया गया Religion के बेस। लैंग्वेज पॉलिसी देखते हैं, लैंग्वेज पॉलिसी है हमारे पास। लैंग्वेज हम लोग किसी भी कंट्री को, हम लोग किसी भी कंट्री को ये नहीं कहते हैं कि वहां पे कोई भी लैंग्वेज उन पे थोपी जाएगी। हमारे पास पता है सबसे ज्यादा बोलने वाले लोग हिंदी बोलते हैं, बट फिर भी हम लोगों ने नेशनल लैंग्वेज नहीं चूज की, क्योंकि हम नहीं चाहते कि किसी भी लैंग्वेज को बुरा लगे, किसी भी लैंग्वेज के स्पीकर को इंफीरियर। इसी वजह से हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन में 22 लैंग्वेज शेड्यूल करवा ली, हम लोगों ने 22 लैंग्वेजेस को मान्यता दी है, एंड जिससे कि सभी को रिप्रेजेंटेशन मिला है। स्टेट गवर्नमेंट को हम लोगों ने ये हक दिया है कि वहां पे जितने भी ऑफिशियल काम है या तो वो इंग्लिश में हो या तो स्टेट की किसी कॉमन लैंग्वेज में हो। कोई हम लोगों ने इस पे ये नहीं रखा है रेस्ट्रिक्शन कि तुम हमेशा इंग्लिश में ही करो या फिर तुम हमेशा हिंदी में ही करो। जो लैंग्वेज वहां के स्टेट के ज्यादा लोग बोलते हैं वो लैंग्वेज में स्टेट काम कर सकता है, ठीक है। हम लोगों ने सेंटर और स्टेट रिलेशंस मेंटेन करके रखे हैं। हम पहले के टाइम पर इंदिरा गांधी जी की सरकार में यहाँ पर तुम लोग देख रहे हो कि स्टेट्स आकर बेचारे मांग रहे हैं, कटोरी पावर्स मांग रहे हैं, पैसा मांग रहे हैं। तो <laughs> उस टाइम पे क्या हो गया था कि इंदिरा गांधी जी ने अपनी मेजॉरिटी स्टैब्लिश कर ली थी, तो वो वो ही मनमानी करने लग गई थी, डिक्टेटरशिप वाले काम करने लग गई थी वो। सो ये उनका एक एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पर दिखाया गया है। बट अभी के टाइम पर क्या कर दिया गया है, उनका हम लोगों ने देख लिया है कि जो हमारी गवर्नमेंट्स रहती हैं, जो हमारी यूनियन गवर्नमेंट रहती है वो इक्वली ट्रीट कर, ट्रीट करती है सभी स्टेट्स को। सभी स्टेट्स को जो उनका अर्निंग सोर्स रहता है वो डिफाइंड रहता है, पावर्स उनकी डिफाइंड हो जाती हैं। अगर कोई दिक्कत होती है तो वो लोग जाते हैं सीधे कोर्ट के पास में। तुम लोग देखोगे जो दिल्ली गवर्नमेंट है, दिल्ली गवर्नमेंट के साथ आ, कई बार ये इशू रहता है कि जो यूनियन गवर्नमेंट है वो हमें रिकॉग्निशन नहीं दे रही है, हमें पावर्स नहीं दे रही है, तो वो तुरंत चली जाती है कोर्ट में। फिर कोर्ट अगर कोई दिक्कत होती है तो कोर्ट उस पर एक्शन लेता है, कहता है कि यूनियन गवर्नमेंट तुम ये क्या कर रहे हो, पावर्स दो, ठीक है। सो, हमारे पास जो सेंटर स्टेट रिलेशन है वो भी काफी अच्छा है, उसको भी हम लोग मेंटेन करके चलते हैं। इसी वजह से यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होती, हमारा जो कंट्री है वो अच्छे से चलता रहता है, कोई इश्यूज नहीं होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा फीचर्स कि आखिर हम कैसे हैं एक गवर्नमेंट, हम कैसे हैं एक फेडरल गवर्नमेंट। अब देखते हैं decentralisation of power. Decentralisation of power मतलब सेंट्रलाइजेशन मतलब समझते हो, सेंटर बना देना, और डिसेंट्रलाइजेशन मतलब अलग-अलग जगह पे पावर्स को फैला देना। तो डिसेंट्रलाइजेशन किया गया था नाइनटीन, अ, 1992 में, ठीक है, इंडिया में। डिसेंट्रलाइजेशन में क्या, अ, मतलब इसका मतलब क्या है, पहले के टाइम पे ना जो गाँव होते हैं, जो लोकल एरियाज होते हैं, वो रन हुए हो, होते थे इनसे, जो तुम्हारे सरपंच जी हो गए, पंच जी हो गए, ये रूल करते थे, प्रधान हो गए। बट वो सिर्फ नाम के थे क्योंकि उनके पास कोई पावर नहीं थी, कोई लीगल पावर्स नहीं रहती थी, उनके पास कोई फंडिंग नहीं आती थी, कोई पैसे का सोर्स नहीं रहता था। तो गाँव देहात बहुत पिछड़े पिछड़े रहते थे। स्टेट गवर्नमेंट उन्हें पैसे देती नहीं थी और स्टेट गवर्नमेंट खुद काम करती नहीं थी। तो 1992 में क्या हुआ, एक बहुत ही बड़ा स्टेप लिया गया जिसमें जो पावर है वो लोकल गवर्नमेंट्स तक भी पहुंचाई गई। कैसे पहुंचाई गई? पहला, रेगुलर, रेगुलर इलेक्शन मैंडेटरी कर दिए गए कि अब लोकल गवर्नमेंट सिर्फ ये पंचायती राज वगैरह से नहीं चलेंगे कि सिर्फ पंचायत के पंच जो हैं वो उनका जो पीढ़ी है वही पंच बना रहेगा। अब इलेक्शंस होंगे और रेगुलरली होंगे। ऐसा नहीं है कि एक बार हो गया तो वो पचासों साल तक चला जा रहा है, हमेशा ये होंगे, इलेक्शंस होंगे। सीट रिजर्व कर दी गई शेड्यूल्ड Caste, शेड्यूल्ड ट्राइब और बैकवर्ड क्लासेस के लोगों के लिए, जिससे कि उन्हें भी रिप्रेजेंटेशन मिल पाए। वन थर्ड पोजीशंस रिप्रेजेंट कर दी गई विमेन्स के लिए, जिससे कि लोकल गवर्नमेंट में भी, में भी विमेन्स को सपोर्ट मिले। इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस बना दिया गया, स्टेट इलेक्शन कमीशन बना दिया गया, ठीक है, जिससे कि वो स्टेट को एक तरीके से रिप्रेजेंट कर पाए, स्टेट में कोई चुनाव हो तो वो देख पाए। एक इंडिपेंडेंट स्टेट कमीशन से क्या फायदा हो जाता है कि वो रेगुलरली इलेक्शन कंडक्ट करवाने में काफी हेल्प कर देते हैं। फिर इसके बाद जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है उनको ये कहा गया कि जो तुम पावर और रेवेन्यू है तुम्हारे पास वो लोकल गवर्नमेंट को भी दो, उसका प्रॉपर अच्छे से उन्हें उनका हक दो। ऐसा नहीं है कि अगर तुम्हारे पास पैसा है तो तुम अपने पास ही रख ले रहे हो, ठीक है।
ग्राम पंचायत को इंट्रोड्यूस किया गया, उसको फॉर्मलाइज किया गया कि हाँ चुनाव होंगे तभी ग्राम पंचायत का कोई सरपंच बनेगा, ठीक है। सो बेसिकली फिर ग्राम सभा भी बना दिया गया कि अगर पंचायत में कोई काम हो रहा है किसी भी जगह पे, मोस्ट ऑफ दी जो विलेजेस है वहाँ पे ग्राम सभा बन जाती है, जहाँ पे वो लोग अपना छोटा सा पार्लियामेंट जैसी मीटिंग कर सकते हैं कि हाँ गांव में कौन-कौन से काम होने चाहिए, कौन-कौन से इश्यूज हैं जिससे डील करना है। पंचायत समिति बना दी गई, मंडल बना दिए गए, ब्लॉक्स बना दिए गए, ठीक है। म्युनिसिपैलिटी, शहरों में म्युनिसिपैलिटीज, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशंस बना दिए गए जिससे कि वो छोटे-मोटे काम कर पाए। जिला परिषद बना दिया गया, ठीक है। तो ये सारे काम किए गए जिससे कि डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर हो पाए। पावर सिर्फ दिल्ली में रह के ना रह जाए, पावर आए छोटे-छोटे गांव में भी। सो, इससे क्या होता है कि हमारी जो लोकल गवर्नमेंट है उसको भी रिप्रेजेंटेशन मिलता है। अब जाके हमारी लोकल गवर्नमेंट को भी रिप्रेजेंटेशन, पावर, पैसा मिलने लग गया कॉन्स्टिट्यूशनली। सो, ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ये तीन चार पॉइंट याद कर लेना कि आखिर 1992 में डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर कैसे हुआ, उसमें क्या-क्या मेजर पॉइंट्स थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद हम लोग आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, नेक्स्ट चैप्टर पर। तो अब शुरू करते हैं हम लोग अपना next chapter, gender, religion and caste. देखो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर कहेंगे हम लोग इसको और छोटा भी कहेंगे क्योंकि काफी छोटे पोर्शन से ही इससे क्वेश्चंस आते हैं, आते रहे हैं। तो चलो देखते हैं Gender, Religion and Caste, ठीक है। इंपॉर्टेंट चैप्टर है, हम लोग देखेंगे कि आखिर Gender और Religion और Caste में क्या-क्या दिक्कतें हो रही हैं, पॉलिटिक्स में ये लोग कैसे गो थ्रू हो रहे हैं, हमारी सोसाइटी को कैसे इफेक्ट कर रहे हैं, ये सब चीजें हम लोग देखेंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते चलेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस तुम्हारे आते हैं, ठीक है। सो Gender एंड पॉलिटिक्स, ये देखो आ, सबसे पहली बात तो ये जो Gender है ये बायोलॉजिकल Gender नहीं है, ये बायोलॉजी के बेसिस पे नहीं बट की सोशल एक्सपेक्टेशंस और स्टीरियोटाइप्स के ऊपर है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है इस चैप्टर की, क्योंकि हर बार इससे क्वेश्चन आ रहा है जब से चैप्टर इंक्लूड हुआ है uh, तुम्हारे boards में, ठीक है। सो Gender जो डिवीजन है ये division on the basis of social expectations and stereotypes है। यहाँ पर जो डिवीजन है वो बायोलॉजिकल लेवल पर नहीं हो रही है। जो सोशल डिवीजन है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी सोसाइटी में। वहां के विमेन्स को कितना प्रपोर्शन में काम दिया जा रहा है, उनसे एक्सपेक्ट क्या-क्या किया जा रहा है। देखो यार, आजकल की सोसाइटी में एंड पेट्रियार्कल सोसाइटी में, जैसे इंडिया एक पेट्रियार्कल सोसाइटी है जहां पर विमेन से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो घर पे रहें, वो घर के काम करें, एंड मेन से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो बाहर के काम करें, बाहर जाकर वो सोशलाइज करें, सोशल इकोनॉमी गेन करें एंड फिर वो घर पे रह के वो घर आएँ तो विमेंस उनके फैमिली को आगे बढ़ाएं, विमेंस घर के काम करें। तो ये एक सोशल एक्सपेक्टेशंस है अगर किसी भी पैट्रियार्कल सोसाइटी में। इंडिया में ये पहले हुआ करता था, अभी धीरे धीरे इन पे इंप्रूवमेंट आ रही है, ठीक है। बट हम लोग डिनाई नहीं कर सकते हैं कि अभी पूरी तरीके से मिट गया है, क्योंकि इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है। कुछ पोर्शंस में यहाँ पर आज भी ये ताल ठोक के किया जाता है कि विमेंस को घर पर ही रहना चाहिए, बल्कि जहां तुम लोग रह रहे हो तुम्हारे नोन में भी कुछ कुछ जगहों पे ऐसा हो रहा होगा जहां पे विमेंस को डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है। इस डिस्क्रिमिनेशन से एक और दिक्कत होती है कि विमेंस क्योंकि एक्सपेक्टेड नहीं रहती है कि वो बाहर आके काम करेंगी, तो विमेंस से एक्सपेक्ट किया जाता है कि अगर वो काम कर रही हैं तो वो कम पैसों में काम करें, मतलब उन्हें कम दी जाती है तनख्वाह। ये कई जगहों पे देखा जाता है। एक्सप्लॉइटेशंस होता है विमेंस का कुछ कुछ जगहों पर, तो काफी रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए जाते हैं विमेंस पे। जैसे तुम्हें यहाँ पे इस पेंटिंग में देखने को मिल रहा है कि बेड़ियां, रस्सियां बांध दी गई हैं, एंड ये दिखा रहा है कि विमेंस की स्ट्रेंथ भी दिखा रहा है एंड विमेंस के ऊपर कैसे उन्हें बांध के जकड़ा गया है ये भी दिखा। सो, ये काफी अच्छी पेंटिंग है जो तुम्हारी स्टार्टिंग करती है इस चैप्टर को, ठीक है। सो, इससे क्या होता है कि इसका रिजल्ट क्या पड़ता है हमारे ह्यूमैनिटी पे, हमारे सोसाइटी पे, क्योंकि विमेंस हमारा आधा हिस्सा प्ले करती हैं, हमारी आधी पॉपुलेशन है विमेंस, तो इससे हमारी सोसाइटी उतना अच्छे से ग्रो नहीं कर पाती, हमारी सोसाइटी की ग्रोथ नहीं होती। मेंटल हेल्थ अगर तुम्हारे आधी सोसाइटी का बिगड़ा हुआ रहेगा और तुम उसे दबा के रखोगे तो उससे हमारी सोसाइटी पे कितना ज्यादा इफेक्ट पड़ेगा ये तुम सोच सकते हो, ठीक है। सो ये जरूरी है कि इक्वल राइट्स मिले, विमेंस को वोटिंग राइट्स दिए जाएं, विमेंस को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिले। तो ये सारी चीजों के बारे में जो बात करते हैं, जो इक्वल रिप्रेजेंटेशंस की बात करते हैं, उन्हें हम लोग कहते हैं फेमिनिस्ट, ठीक है। फेमिनिस्ट बात करते हैं इक्वल रिप्रेजेंटेशन की, विमेंस के इश्यूज को उठाते हैं, विमेंस के दिक्कतों को उठाते हैं। एंड काफी यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलता है कि जो विमेंस हैं वो आ, उनकी बातों को उठाने वाले होते हैं फेमिनिस्ट लोग। एंड काफी फेमिनिस्ट मूवमेंट्स अभी चल रहे हैं, तुम लोग देखते होगे जो मूवमेंट्स तुम लोग को देखने को मिलते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन, काफी फेमिनिज्म के ऊपर मूवमेंट्स चलते हैं। एंड इससे क्या होता है, कुछ कुछ जगहों पे हम लोग को इंप्रूवमेंट्स भी देखने को मिलती है, ठीक है। परसेप्शन ऑफ वुमेन तुमको इस पेंटिंग से दिखाया गया है, इसको तुम लोग पॉज करके भी देख सकते हो, बाकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जैसा मैंने कहा पैट्रियार्कल सोसाइटी है हमारी, विमेंस को काफी डिसएडवांटेजेस और डिस्क्रिमिनेशन फेस करने पड़ते हैं। विमेंस अभी के टाइम पर ना 54% लिटरेसी रेट है विमेंस का, एंड अगर हम लोग कंपेयर करें तो विमेंस का 76% है। इससे डिस्क्रिमिनेशन से, पैट्रियार्कल सोसाइटी से उन्हें एजुकेशन भी लेने नहीं दिया जाता है। अभी सिर्फ और सिर्फ 54% विमेंस ही एजुकेटेड, समझ रहे हो, ये बात है। एंड प्रपोर्शन की हम लोग बात करें तो विमेंस को कम पेमेंट दी जाती है एंड उनके जॉब को उतनी वैल्यू भी नहीं दी जाती है।
Although equal remuneration act 1976 में विमेन्स को इक्वल पेज इक्वल वेज की बात की गई है कि उन्हें इक्वल वेजेस दो और उन्हें इक्वल पेमेंट दो, बट आज भी हम लोग देखते हैं कि लोग जो हैं वो विमेन्स को उतना पेमेंट नहीं देते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि विमेन्स उतना अच्छे से काम नहीं कर पाएंगे। In many parts of India आज भी मेंस, uh, आज भी families as a man as a son expect करती हैं अपना बेबी, जिससे कि उन्हें मेंस, uh, उन्हें लगता है कि पेट्रियार्कल सोसाइटी में men can lead their families and womens को आज भी सिलेक्टिव सेक्स सिलेक्टिव अबॉर्शंस करवाए जाते हैं, ठीक है। इसके, uh, इसके रीजन के वजह से हम लोग को देखने को मिलता है कि कई इलाकों में आज भी 800 तक, कुछ कुछ इलाकों में तो 800 तक हमारा, अ, जो मेन टू विमेन रेशियो है, सेक्स रेशियो, वो जा चुका है, ठीक है। सो काफ़ी, अ, यहाँ पर है हम लोग को देखने को मिलता है, काफ़ी, अ, चीज़ें डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलती हैं। एंड, अ, अगर हम लोग पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन की बात करें तो विमेंस के 5%, लेस देन 5% स्टेट असेंबलीज में उनके रिप्रेजेंटेशन रहता है। एंड 2019 में 14.36, ये एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग, अ, पॉइंट था कि forty three, 14.36% ऑफ जो टोटल स्ट्रेंथ है, अ, लोकसभा की, उसमें विमेंस का रिप्रेजेंटेशन था। सो सोचो अगर अब तक 14% विमेंस का रिप्रेजेंटेशन भी नहीं हुआ तो विमेंस के लिए अच्छे कानून कैसे आएंगे। ये फेक सूडो फेमिनिज्म, ये फेक सूडो विमेंस एम्पावरमेंट के जो बातें चलती हैं उसमें मैक्सिमम टाइम में तो विमेंस होती ही नहीं है डिसीजन मेकिंग के टाइम पर। सोच रहे हो 14% सिर्फ और सिर्फ विमेन का रिप्रेजेंटेशन था, जो कि हाईएस्ट माना जा रहा था कि अब तक का हाईएस्ट। सो काफी दिक्कतें हैं इससे हम लोग को देखने को मिलता है कि पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन इंडिया का देखो सबसे कम है हमारा। एंड इससे क्या होता है कि विमेन सेंट्रिक लॉज नहीं बन पाते हैं, और लॉज बनते भी हैं तो विमेन्स को वो इंपॉर्टेंस उतने नहीं, अ, मिल पाती है उससे, क्योंकि उनकी बात रखने वाला कोई नहीं रहता है, तो उनकी जो प्रॉब्लम्स है, जो रियल प्रॉब्लम्स है, उन पे कुछ इफेक्ट नहीं पड़ पाता है, ठीक है। 1/3 of the seats in local government bodies यहाँ पर उनके लिए रिजर्व कर दी गई है अब, ठीक है। पंचायत और म्युनिसिपैलिटीज में तो कई बार क्वेश्चन आ, आ जाता है कि बताओ कौन सा ऐसा गवर्नमेंट बॉडी है जहां पर, अ, जो विमेन्स हैं उनके लिए 1/3 सीट्स रिजर्व है, तो ये हमारा हो जाएगा, अ, हमारी, अ, लोकल गवर्नमेंट्स, ठीक है। हम लोग इसको ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, विमेन्स को रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं, ठीक है। हम लोग एजुकेशन प्रोवाइड करवा सकते हैं विमेन्स को, इससे हम लोग को धीरे-धीरे इस पे इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। अभी फेमिनिस्ट मूवमेंट्स भी बढ़ रहे हैं जिससे कि हम लोग को इस पूरे सिनेरियो में इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। Religion की बात करें और कम्युनलिज्म की बात करें और पॉलिटिक्स की बात करें, देखो ये तीनों अलग-अलग टॉपिक्स हैं, ठीक है। इन तीनों को एक साथ लिखा गया है, मतलब ये तीनों आपस में कनेक्टेड है। Religion होता है भाई एक प्योर चीज जिसको लोग फॉलो करते हैं, एक बिलीफ जिसे लोग फॉलो करते हैं, set of beliefs followed by people is known as religion. Gandhi ji कहते थे कि पॉलिटिक्स को कभी भी Religion से अलग नहीं किया जा सकता है।
बट यहाँ पर उनका मतलब था कि जो Religion की वैल्यूज हैं उनको साथ में रख के पॉलिटिक्स करें तो पॉलिटिक्स फ्री एंड फेयर हो जाएगी, फेयर होगी सबके साथ, क्योंकि Religion सबको यही सिखाता है, कोई भी Religion हो वो हमेशा हार्मनी सिखाता है। बट यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि Religion ने एक कम्युनल टर्न ले लिया है, कम्युनलिज्म का टर्न ले लिया है। कम्युनलिज्म क्या होता है? जब कहीं पर किसी भी कंट्री में कोई गवर्नमेंट अपने आ, कोई एक Religion को सपोर्ट करती है एंड इस थॉट प्रोसेस को सपोर्ट करती है कि दूसरे जो Religion है उनको डिमीन किया जाए, उनको लो बताया जाए, उनको आ, उनकी जो फ्रीडम है उसको छीनने की कोशिश की जाए, तो उसे हम लोग कम्युनलिज्म कहते हैं। कम्युनलिज्म देश के लिए बहुत बुरा होता है एंड हम लोग देखते हैं कि कम्युनलिज्म का काफी विरोध भी होता है, हर जगह पे हम लोग को देखने को मिलता है कि कम्युनलिज्म का विरोध चल रहा है, एक्टिविस्ट मूवमेंट होता है, बट उसका कुछ फर्क नहीं पड़ता है ज्यादा से ज्यादा। एंड पॉलिटिक्स में जब Religion की जगह कम्युनलिज्म आ जाता है, कम्युनल पॉलिटिक्स बन जाती है, तो वो एक हजार्ड रहता है हमारे देश के लिए, क्योंकि उससे फिर हम लोग को काफी दिक्कतें झेलने को मिलती है, क्योंकि उससे डेवलपमेंट रुक जाता है एंड लोगों के अंदर एक दूसरे के प्रति गलत भावनाएं आ जाती हैं, एक दूसरे के प्रति हिंसा करने का मन करने लग जाता है, जिससे कि गवर्नमेंट जो जिससे कि जो डेवलपमेंट है वो नहीं हो पाता है, बल्कि हम लोग इधर उधर फैल जाते हैं। एंड ये होल कम्युनलिज्म का कॉन्सेप्ट ही फ्लॉड है, क्योंकि जो कम्युनलिज्म होता है वो हमेशा मिसड्रिवन होता है, लोगों को गलत तरफ भटका कर ये कम्युनलिज्म को फैलाया जाता है। तो ये कोई ओरिजिनल इसका बेसिक कोई कोर नहीं है कम्युनलिज्म का, ये एक गलत लीडरशिप्स के थ्रू ये कम्युनलिज्म फैलाया जाता है, जिससे कि आगे चल के ये कई फॉर्म्स ले लेते हैं पॉलिटिक्स में। इससे काफी चीजें होती हैं, कई दिक्कतें होती हैं, जैसे कि जो कम्युनलिज्म है वो आजकल दिन दिन प्रतिदिन फिर देखने को मिल जाता है लोगों को। कम्युनल बिलीफ्स लोगों के अंदर आ जाते हैं कि हमारा Religion सुपीरियर है, हमारा Religion अच्छा है, हम लोग फिर बाकी जितने भी रिलीजन्स होते हैं उनको हम लोग इंफीरियर समझने लग जाते हैं। ये एक और फॉर्म में आता है जब जो लोग रहते हैं वो पॉलिटिकल डोमिनेंस एजर्ट करने लग जाते हैं दूसरे Religion पे। वो कहते हैं कि जो गवर्नमेंट है वो भी हमारा सपोर्ट करे, गवर्नमेंट सपोर्ट करने लग जाती है एक पर्टिकुलर Religion का एंड ऑप्रेस करने लग जाती है दूसरे Religion को। तो ये ऐसा भी फॉर्म ले लेता है। थर्ड फॉर्म लेता है political mobilisation on religion lines is another frequent forms of communalism. मतलब यहाँ पर सिंबल्स को, रिलीजियस लीडर्स को, इमोशन को, इन सब चीजों को बांट दिया जाता है Religion में, कलर्स तक को बांट दिया जाता है Religion के नाम पर, जिससे क्या होता है लोगों में काफी डिफरेंस पैदा हो जाता है, लोग काफी अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। एंड इससे जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं वो फायदा उठा के इस जो डिफरेंस है उसको और बढ़ाते हैं, जिससे उन्हें वोट मिल पाए। जो माइनॉरिटी के Religion के जो लीडर्स होते हैं वो अपने लोगों को कहते हैं कि तुम हमारे लोग हो, तुम हमारे साथ मिलकर ये अलग देश बना लो, तुम हमारे साथ मिलकर अलग रिप्रेजेंटेशन हमें वोट दो जिससे कि हम आगे रिप्रेजेंट करें। एंड जो मेजर Religion के लोग होते हैं, जो मेजॉरिटी में होते हैं, वो कहते हैं कि नहीं, हम, हमारा Religion सुपीरियर है, हम हम लोगों को ज़्यादा राइट्स चाहिए, बाकी Religion को इंफीरियर समझने लग जाते हैं। तो ये काफ़ी चीज़ें होती हैं जो एक फॉर्म ले लेती हैं कम्युनलिज्म का। एंड अगर हम लोग लास्ट फॉर्म की बात करें वो है राइट्स, कम्युनल राइट्स होने लग जाते हैं, वायलेंस होने लग जाते हैं, मैसेकर होने लग, ठीक है। इसका हम लोग को एक एग्जांपल देखने को मिलता है इंडिया और पाकिस्तान का जब बंटवारा हुआ था तब हम लोग को कम्युनल राइट्स बहुत सारा देखने को मिला था, इतना जितना वर्ल्ड ने आज तक कभी ना देखा हो, ठीक है। सो ये सारे फॉर्म्स थे हमारे कम्युनलिज्म के, और पॉलिटिक्स में जब वो जुड़ जाता है तो ये ऐसा होता है।
अच्छा ठीक है, समझ गया।
सेकुलर स्टेट, सेकुलर स्टेट क्या होता है? धर्म निरपेक्ष। हमारा सेकुलर स्टेट का मतलब होता है कि जो हम लोग कोई भी धर्म है, कोई भी पंथ है, उसको सपोर्ट नहीं करेंगे, वहां की गवर्नमेंट कोई सपोर्ट नहीं करेगी, बल्कि सबको इक्वल दृष्टि से देखेगी, ठीक है। सो हम लोग सेकुलरिज्म की तरफ बढ़ते हैं। एंड जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सभी इंडिविजुअल को, सभी कम्युनिटीज को, अपनी Religion को प्रोपोगेट करने का, अपने Religion को आ, आगे प्रचार प्रसार करने का, उन्हें बढ़ाने का, उसको फॉलो करने का हक देता है। कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारा डिस्क्रिमिनेशन है उसको रोकता है, Religion के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन ना हो। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो स्टेट्स को कहता है कि Religion के मैटर से दूर रहें एंड रिलीजन्स में इक्वालिटी हो, ये इंश्योर करवाने का काम करता है। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं जो करी जाती हैं जिससे कि हम हमारा जो देश है वो सेकुलर स्टेट बना रहे एंड जो Religion हार्मोनी है, जो कम्युनल हार्मोनी है वो बनी रहे, लोग आपस में इकट्ठा होकर रह पाए, ठीक है। सो, ये था हमारा Religion वाला पोर्शन। अब आते हैं Caste एंड पॉलिटिक्स में। देखो, Caste एंड पॉलिटिक्स को अलग नहीं किया जा सकता है। क्यों? क्यों? उसके लिए फेवर में कुछ पॉइंट्स देखते हैं हम लोग। देखो, कई हमारे जो जो Political Parties होती हैं वो ये समझती हैं कि अगर हम लोगों को वोट चाहिए तो हमें हमारे वोटर से किसी लेवल पे कनेक्ट करना पड़ेगा। एंड Caste सिस्टम हमारे पास एक यूनिक सिस्टम है और किसी देश के पास Caste सिस्टम नहीं है, हम ही लोगों ने ये बनाया था। पहले के टाइम पर ये क्या होता था, पहले के टाइम पर ये लोग जैसा काम करते थे उसके बेसिस पे उन्हें Caste, उनकी अ, वो बेसिकली Caste डिसाइड होती थी उस बेसिस पे कि वो कौन सा काम कर रहे हैं। बट धीरे धीरे करके इसने गलत टर्न ले लिया एंड अभी के टाइम पर Caste एक सिंबल बन के रह गया है, symbol of oppression, symbol of proud. कुछ लोग प्राउड समझते हैं Caste वगैरह को। सो बेसिकली हम लोग को Caste कई फॉर्म्स में देखने को मिलता है एंड ये पॉलिटिकल लीडर समझते हैं कि Caste बहुत इंपॉर्टेंट कड़ी है आज भी हमारे इंडियन सोसाइटी में। इसी वजह से देखते हो कि जो Political Parties हैं वो कहीं पर भी अगर चुनाव लड़ने जाती हैं तो वो सबसे पहले देखती हैं कि आखिर वहाँ उस जगह पे, उस पार्टिकुलर रीजन में कौन सी Caste के लोग ज्यादा हैं, फिर वो उसी Caste के अपने लीडर को वहाँ पे कैंडिडेट बनाती हैं, जिससे कि उन्हें Caste के नाम पे वोट मिले। जो लीडर्स हैं वो Caste के नाम पर भी वोट मांगते हैं कि हम तुम्हारे Caste के जो हमारे लोग हैं वो हमें वोट दें, मुझे वोट दें। एंड इससे क्या होता है कि जो हमारी हार्मोनी है, जो Caste सिस्टम है, वो एक और बार धीरे धीरे उभरने लग जाता है। हम लोग ये भी देखते हैं कि सोशल रिफॉर्म्स जो होने चाहिए वो इसी वजह से नहीं हो पाते हैं, क्योंकि Caste के नाम पर फिर वोट्स मांगे जाते हैं। पहले के टाइम पर ये ऑक्यूपेशन के के ऊपर हम लोग को देखने को मिलता था, बट फिर हम लोग को देखने को मिला कि ये वाली जो दिक्कत है वो अभी भी है। हालाँकि अर्बनाइजेशन से हमारा जो ये सोशो इकोनॉमिक चेंज हुआ है, जो हमारे अब लोगों के पास पैसे आ रहे हैं, अब लोग सोसाइटी में अलग अलग चीज़ें अलग अलग काम कर रहे हैं, उससे ये Caste सिस्टम थोड़ा कमज़ोर हुआ है। ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी से Caste सिस्टम सिस्टम थोड़ा सा हम लोग को कमज़ोर हुआ है। क्यों? क्योंकि अब लोग अलग अलग काम कर सकते हैं। तो जब पहले काम के बेसिस पे Caste होते थे, तो अब जब काम ही कोई भी कर सकता है, कोई भी कोई काम कर सकता है, तो उससे अब ये जो Caste सिस्टम है वो धीरे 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 करके डिक्लाइन हो रहा है। Caste हायरार्की अब डिक्लाइन हो रही है, ठीक है। सो ये सब चीजें हो तो रही हैं, बट ये तीन पॉइंट हो तो रहे हैं Caste सिस्टम को कम करने के लिए, बट अभी भी हम लोग को कुछ कुछ जगहों पर पॉलिटिक्स में Caste देखने को मिल जाता है, ठीक है। अभी भी मुद्दे Caste पर लड़े जाते हैं, अभी भी मुद्दों में जो भी कोई लॉज वगैरह लाए जाते हैं, पॉलिसी लाई जाती हैं, Caste को देख के लाए जाती हैं, ठीक है। बट ये तो हो गई हमारी Caste और पॉलिटिक्स की बात की हाँ अभी भी पॉलिटिक्स में Caste है, Caste में पॉलिटिक्स है, ये सारी चीजें चल रही हैं। बट क्या सही में जो इलेक्शंस होते हैं वो Caste के बेसिस पे जीते जा सकते हैं? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है कि नहीं, क्योंकि किसी भी जगह पे, किसी भी कम्युनिटी में, किसी भी पार्टिकुलर जगह पे ऐसा नहीं होता है कि कोई एक ही Caste के लोग बहुत ज्यादा हों, ऐसा नहीं होता है। हम लोग डाइवर्स है ना, हम लोग अलग अलग जगह पे अलग अलग लोग हैं, तो किसी एक प्रोविंस में, किसी एक जगह पे ऐसा नहीं होता है कि एक ही Caste के लोग एक इकट्ठा हों और दूसरे Caste के लोग ना हों। एक पॉइंट ये है, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो अगर ऐसा मतलब Caste के बेसिस पे चुनाव भी लड़ा जाए तो भी कोई भी इंसान ऐसे विक्ट्री नहीं ले सकता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या होगा कि जो हमारे पार्टीज हैं वो सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी तो चलाक है नहीं, और भी Political Parties चलाक है। तो वो कई बार हर इलेक्शन में ऐसा होता है कि अगर एक पार्टी ने उस इलाके के जो मैक्सिमम जो Caste वाले लोग हैं उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव खड़ा किया है, तो दूसरे पार्टी वाले भी उसी Caste से कोई रिप्रेजेंटेटिव खड़ा कर देते हैं, तीसरे पार्टी वाले भी उसी Caste से रिप्रेजेंटेटिव खड़ा कर देते हैं। तो अब अब जो वोटर है अगर वो Caste के बेसिस पे भी वोट करे तो उसको दो तीन अपने ही Caste के जो कैंडिडेट्स हैं वो मिल जाएंगे, तो उससे कुछ खास इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। थर्ड, जो एमपी एमएलएज हैं जो जीत रखे हैं वो ज्यादातर रफ्तार में चेंज होते रहते हैं। अगर कोई एक एमपी है तो वो हो सकता है अगली बार हार जाए। काफी जगहों पे हम लोग को देखने को मिलता है कि कोई कांस्टेंट नहीं रहता। अगर Caste के बेसिस पे ही ये डिसाइड होना रहता और अगर लोगों ने सिर्फ Caste के वो बेसिस पे ही वोट दिए रहते, तो अगर कोई Caste के बेसिस पे जीता है तो उसी को रहना चाहिए ना, लेकिन वो चेंज होता है। इससे हम लोग को पता चलता है कि सिर्फ Caste के बेसिस पे वोट नहीं दिया जाता है, काम के बेसिस पे भी वोट दिया जाता है। अगर तुम काम ढंग से नहीं करोगे तो गवर्नमेंट में तुम भले ही एक बार आ गए और लोगों ने तुम्हें अपने Caste के नाम पे वोट दे दिया, बट नेक्स्ट टाइम तुम्हें हटा दिया जाएगा, वही लोग तुम्हें हटा देंगे क्योंकि काम भी देखा जाता है। सो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो तुम लोग को देखनी, अ, देखना है, तुम लोग को याद रखना है। दो, दो तीन पॉइंट्स ये तुम्हारे दिमाग में होने चाहिए क्योंकि Caste सिस्टम से भी क्वेश्चन आ सकते हैं इस बार, ठीक है। हम लोगों ने काफी देखा है कि अपर क्लास लोअर क्लास के नाम पर काफी डिविजन्स करने की कोशिश होती है पॉलिटिक्स में। Gender के इश्यूज में भी काफी हम लोग को देखने को मिलता है कि विमेंस के नाम पे काफी पॉलिटिक्स होती है, विमेंस का पॉलिटिक्स में रिप्रेजेंटेशन नहीं रहता है। Religion के नाम पे कम्युनलिज्म को फैलाया जाता है, कम्युनल राइट्स करवाए जाते हैं, कम्युनल डिविजन्स करवाए जाते हैं। सो ये सारी चीजें हैं जो अभी के टाइम पे सोसाइटी के लिए दिक्कत है, जिससे नेगेटिव हम लोग को, हम लोगों पे इफेक्ट पड़ रहा है। उन सबको हटाने की जरूरत है, उन सब पे वर्क करने की जरूरत है, जो कि हम लोगों ने देखा। इस चैप्टर में तुम लोगों को सारे प्रॉब्लम्स दिखे, विमेंस के साथ क्या-क्या प्रॉब्लम है, हम, हम लोगों ने उसका सॉल्यूशन भी देखा। Religion के साथ क्या-क्या प्रॉब्लम है, हम लोगों ने उसका सॉल्यूशन भी देखा। Caste के साथ साथ क्या-क्या प्रॉब्लम है, हम लोगों ने उसका सॉल्यूशन भी देखा। ये तीनों पोर्शन के तुम्हें solutions पता होने चाहिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर Political Parties. काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और काफी इजी भी है। इसको बस एक बार तुम लोग ध्यान से देख लोगे तो समझ में आ जाएगा पूरा चैप्टर, सारे कॉन्सेप्ट। पॉलिटिकल पार्टी होती क्या है, तो यहाँ पे एनसीईआरटी में तुम्हारा लिखा है political party is a group of people who come together to contest election and hold power in government. ये पहला हो गया। दूसरा है they agree on some policies and programs for the society with a view to promote the collective good. पहला पॉइंट ये है कि ऐसे लोग होते हैं जिनकी सेम आइडियोलॉजीज होती है और ये लोग साथ मिलकर आते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए। दूसरी ये कि ये पॉलिसीज और प्रोग्राम इंट्रोड्यूस करवाते हैं और ये वादा करते हैं कि जब सरकार बनेगी तो वो उन कामों को पूरा करेंगे। तो ये दो फीचर्स हो गए Political Parties के, आ, मतलब डेफिनेशंस हो गए, ठीक है। अब इसके बाद इनके कंपोनेंट्स देख लेते हैं। देखो कंपोनेंट्स क्या होता है जिससे कि कोई चीज बनी हो, तो पॉलिटिकल पार्टी बनी होती है लीडर से, पॉलिटिकल पार्टी बनी होती है एक्टिव मेंबर से, पॉलिटिकल पार्टी बनी होती है फॉलोअर से। ये तीन ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो पॉलिटिकल पार्टी को बनाते हैं। लीडर्स नहीं होंगे तो पॉलिटिकल पार्टी कोई डिसीजन नहीं ले पाएगी, मेंबर्स नहीं होंगे तो उन डिसीजन को लागू कौन करवाएगा, और फॉलोअर्स नहीं होगी तो पॉलिटिकल पार्टी किस बात की। तो ये हमारी Political Parties की तीन कंपोनेंट्स हो गए। अब फंक्शंस देख लेते हैं। देखो फंक्शंस होता है पहला कि Political Parties इलेक्शन कंटेस्ट करती हैं, वो लोग इलेक्शन लड़ती हैं, इलेक्शन में वो पार्टिसिपेट करती हैं और फिर सरकार बनाती हैं। सरकार को हम लोग कहते हैं रूलिंग पार्टी। दूसरा, वो लोग पॉलिसीज और प्रोग्राम्स लाते हैं। पॉलिसीज प्रोग्राम्स जैसे हम लोग जब जीत जाएंगे, सरकार बना लेंगे, तो हम लोग ये ये काम करेंगे। वो ये ये काम जो वो लोग बताते हैं कि हम लोग ये काम करेंगे, वो पॉलिसीज के थ्रू आगे चल के वो लोग लाते हैं, वो लोग नए नए काम करते हैं, जिससे जनता को पता चलता है कि ये पॉलिटिकल पार्टी क्या काम कर रही है, उसकी कैसी पॉलिसीज है, प्रोग्राम्स है, उसके क्या क्या एजेंडा है। चुनाव से पहले ये लोग मैनिफेस्टो जारी करते हैं, जिसमें वो बताते हैं जब हम लोग चुनाव लड़ेंगे और जीत जाएंगे तब हम लोग सरकार में आके कौन कौन से काम करेंगे। तो ये सब कौन से काम करेंगे, कौन से पॉलिसीज प्रोग्राम्स लाएंगे, ये सब डिसाइड करने का काम Political Parties का होता है। तो ये उनका दूसरा काम हो गया। तीसरा, ये डिसाइसिव रोल प्ले करती हैं लॉ मेकिंग में। अब ये कैसे? देखो, जो सरकार होती है वो at the end of the day political party से ही बनती है। अभी के टाइम पर अगर हम लोग कहते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट है, यूनियन गवर्नमेंट है, तो वो बीजेपी की गवर्नमेंट है। जो लॉज, जो प्रोग्राम्स अभी लाए जा रहे हैं अभी के टाइम पे इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, वो इनडायरेक्टली बीजेपी ही ला रही है, बीजेपी की लीडर्स ही ला रहे हैं, ठीक है। तो समझ में आ रहा है? तो ये लोग लॉज बनाने में काफी बड़ा रोल प्ले करते हैं। चौथा, ये फॉर्म करते हैं गवर्नमेंट को और उसे चलाते भी हैं। They form and run the government. ये लोग बेसिकली चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे और गवर्नमेंट बनाएंगे, ये इनका काम रहता है। अगर Political Parties नहीं होगी तो एक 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 कैंडिडेट मिलकर, जीता हुआ कैंडिडेट मिलकर कुछ नहीं कर पाएगा, कोई भी प्रोग्राम पॉलिसी यहाँ तक कि गवर्नमेंट तक नहीं बना पाएगा अगर Political Parties ना हो तो, ठीक है। पांचवा, रोल ऑफ अपोजिशन का ये प्ले करती हैं। बेसिकली जो जीतती हैं वो रूलिंग पार्टी कहलाती हैं, जो हार जाती हैं वो अपोजिशन बनती हैं। सो अपोजिशन का भी काम बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि democracy को चेक एंड बैलेंस करने का काम अपोजिशन करता है। अगर रूलिंग पार्टी कुछ गलत काम करे, कोई ऐसा काम करे जिससे democracy को, देश को नुकसान पहुंच रहा हो, तो उसे जनता के सामने लाने का काम अपोजिशन का रहता है। वो हमेशा विरोध करती है पॉलिटिकल पार्टी का, रूलिंग पार्टी का, जिससे कि सरकार चलती रहे, कोई दिक्कत ना आए, डिक्टेटरशिप ना बन जाए। छठवां, शेप पब्लिक ओपिनियन। देखो पब्लिक ओपिनियन कैसे शेप होता है? पब्लिक को ये नहीं पता होता है कि इन जनरल सोसाइटी में क्या दिक्कतें चल रही हैं।
बात तो सही है।
तुम्हें पता है तुम्हारे बगल की नली जो है वो ब्लॉक हो चुकी है, तुम्हारे तुम्हें पता है कि तुम्हारे घर के बगल में एक नाला है जिस जहां से पानी नहीं जा रहा, वहां से पानी लीक कर रहा है। तुम्हें पता है कि तुम्हारे पास के चौराहा हमेशा जाम रहता है, वहां पे रेड लाइट खराब हो चुकी है। बट तुम्हें ये नहीं पता है कि तुम्हारे मोहल्ले से दस किलोमीटर दूर भी यही सेम प्रॉब्लम्स चल रही हैं। तुम्हें ये नहीं पता है कि तुम्हारे मोहल्ले से पचास साठ किलोमीटर दूर भी यही सेम प्रॉब्लम्स चल रही हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि जो Political Parties हैं वो तुम्हें बताती हैं कि देखो तुम्हारे यहाँ पे जो लोकल प्रॉब्लम है वो पचास किलोमीटर दूर भी लोकल प्रॉब्लम वैसी ही है। तो ये एक पब्लिक ओपिनियन बन जाता है कि अच्छा ये लगता है पूरे राज्य की यही दिक्कत है, तो अगली बार चुनाव उसी टॉपिक पे, उसी दिक्कत पे लड़ा जाता है। सो, ये जो अभी बना ना, ये जो एक तरीके से थॉट बना कि अगला चुनाव किस बेसिस पे लड़ा जाएगा, किस दिक्कत पे लड़ा जाएगा, वो बनाने का काम, वो पब्लिक ओपिनियन बनाने का काम Political Parties का रहता है। सातवां, पार्टीज के पास मशीनरीज, वेलफेयर स्कीम्स, ये सब पता रहती है उन्हें कि कौन-कौन से अभी नई गवर्नमेंट की स्कीम्स आई है, किससे फायदा होगा। तो जो पॉलिटिकल पार्टी के जो लीडर्स रहते हैं वो आम जनता से जाकर मिलकर बात करके उन्हें इन सब स्कीम्स के बारे में बताते हैं। जो पब्लिक होती है, जो जनता होती है, वो अपने लीडर से अपने आप को ज्यादा क्लोज समझती है, ना कि किसी ऑफिसर से, क्योंकि लीडर उन्हीं के बीच का कोई होता है जो आगे चल के सरकार बना रहा होता है। तो ये जरूरी रहता है कि वो लोग आए और जो एक्सेस है, जो लोगों तक वो स्कीम, वो वेलफेयर स्कीम्स, वो गवर्नमेंट की कोई अगर नई पॉलिसी आई है तो उसको पहुँचाने का काम यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टी करती है आम जनता तक, ठीक है। तो ये तो हो गए हमारे फीचर्स। एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है ये जो टॉपिक है हमारा फंक्शंस ऑफ पॉलिटिकल पार्टी। इसमें तुम्हें छह सात पॉइंट मैंने अभी बताए हैं, उसको एक बार दिमाग में बैठा लेना क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट ये क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। पिछले कई सालों में ये कई बार ये वाले क्वेश्चंस आ चुके हैं कि describe the features of political party, ठीक है। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे कि how many parties should we have, कितनी पार्टी हमारे पास होनी चाहिए। तो देखो, पार्टीज किसी भी कंट्री में पहले से डिसाइडेड होता है कि वहाँ पे कितनी Political Parties रहेंगी, कितना चुनाव, कितनी Political Parties चुनाव लड़ेंगी। चाइना में वन पार्टी सिस्टम है, वहाँ पे सिर्फ एक पार्टी है जिसका नाम है कम्युनिस्ट पार्टी, और वही हर साल चुनाव लड़ती है और उसी का जो कोई रिप्रेजेंटेटिव होता है वो सरकार बनाता है। वहाँ पे ऐसा नहीं है कि लोगों के पास ऑप्शंस हो कि इंडिया में जैसे तुम लोग को दस पंद्रह बीस पार्टीज मिल जाती हैं इलेक्शन के टाइम पर, जो हर रीजन की होती हैं, आके चुनाव लड़ती हैं। वो ऐसा सिस्टम नहीं होता है चाइना में, वहाँ पे सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी। ऐसा देश जहाँ पे सिर्फ एक पॉलिटिकल पार्टी होती है उसे हम लोग कहते हैं वन पार्टी सिस्टम वाला देश। वन पार्टी सिस्टम जहाँ पे सिर्फ एक ही पॉलिटिकल पार्टी रहती है जो हर बार चुनाव लड़ती है और उसी का रिप्रेजेंटेटिव आगे चल के सरकार बनाता है। सो वन पार्टी सिस्टम हमारा एक हो गया। दूसरा होता है हमारा two party. Two party system क्या होता है, यहाँ पर दो बड़ी बड़ी पार्टीज रहती हैं, दो बड़ी बड़ी पार्टीज रहती हैं और वही हर साल चुनाव लड़ती हैं, वही मुद्दे उठाते हैं, पॉलिसीज प्रोग्राम्स लाते हैं और चुनाव जीतते हैं तो सरकार बनाते हैं। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा USA. United States of America में सिर्फ दो बड़ी बड़ी पार्टीज हैं, वही हमेशा चुनाव लड़ती हैं और उन्हीं में से कोई एक लीडर बनता है रिप्रेजेंटेटिव उस यूएसए का।
ठीक है। अब इनकी अगर अच्छाई और बुराई की बात करें हम, जो एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, हमेशा क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ वन पार्टी सिस्टम के प्रोज एंड कॉन्स। तो देखो इसके प्रोज, अच्छाइयां क्या होंगी कि इसमें फास्ट डिसीजन मेकिंग होता है, इसमें टाइम नहीं लगता डिबेट और डिस्कशन में, और तुरंत तुम्हारा जो डिसीजन होता है वो ले लिया जाता है और इम्प्लीमेंटेशन में चला जाता है। बट इसकी बुराई क्या होती है कि ये डेमोक्रेसी थोड़े है, ये तो डेमोक्रेसी का मुखौटा पहने हुए डिक्टेटरशिप है। क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है, जब लोगों को अपना लीडर चुनने का अधिकार हो। अब यहाँ पर बस एक ही पार्टी है तो वो चॉइस थोड़ी ना हुआ, वो इलेक्शन इलेक्शन थोड़ी ना हुआ, ये तो डेमोक्रेसी का मुखौटा पहने हुए डिक्टेटरशिप है। इसी वजह से इसकी ये कि ये बुराई होती है। टू पार्टी सिस्टम की अगर हम लोग अच्छाई की बात करें तो टू पार्टी सिस्टम में फास्ट डिसीजन मेकिंग होती है एंड साथ साथ में इसके पास एक छोटा अपोजिशन भी रहता है। अपोजिशन होने की वजह से चेक एंड बैलेंस होता रहता है और ज्यादा टाइम नहीं लगता डिस्कशन में, क्योंकि सिर्फ एक ही पार्टी रहती है जिससे डिस्कस करना रहता है और अच्छे से ये मतलब हमारा जो इलेक्शन है वो हो जाता है। हमारा जो पार्लियामेंट में अगर कोई रूल आना होता है तो वो अच्छे से डिस्कशन के साथ वो पास हो जाता है एंड आगे हम लोग को अच्छी एक अच्छे फ्लो में सरकार चलते हुए दिखती है। बट यहाँ पर एक दिक्कत रहती है जो इसका कॉन्स है कि ये भी तो सही फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी नहीं हुआ, यहाँ पे तो सिर्फ दो ही पार्टीज हैं, दो ही पार्टीज हैं, तो यहाँ पर भी तो लोगों को ऑप्शन नहीं मिले। इस पार्टी सिस्टम के कंट्रीज के साथ क्या दिक्कत होती है कि ये दोनों पार्टीज जो हैं वो मेजॉरिटी के इश्यूज उठा के चुनाव लड़ती हैं, क्योंकि माइनॉरिटी तो कम है संख्या में, तो वो वोट देंगे तो इनको जीतने के लिए वोट कम पड़ जाएंगे। तो जो मेजॉरिटी है, जैसे अमेरिका में तुम लोग देखोगे जब भी चुनाव होते हैं तो ब्लैक पीपल, पीपल हमेशा प्रोटेस्ट करते हैं किसी ना किसी बात पे। क्यों? क्योंकि वो लोग वहां पे माइनॉरिटी में हैं, इसी वजह से उनके जो मुद्दे हैं वो नहीं उठाए जाते हैं। कुछ कुछ मुद्दे हैं जो रह जाते हैं, कुछ कम्युनिटीज हैं जो हमेशा हर बार इलेक्शन में नाराज रहते हैं क्योंकि उनकी संख्या कम है, उनकी पॉपुलेशन कम है, इसी वजह से वो लोग उनको रिप्रेजेंट, उनको रिप्रेजेंट ही नहीं करता कोई। दो पार्टीज में से वो लोग चाहते हैं, जो दो पार्टीज होते हैं वो चाहते हैं हम मेजोरिटी के साथ रहें जिससे वोट मिले। तो टू पार्टी सिस्टम की ये बुराइयां हो जाएंगी। अच्छाइयां क्या हैं कि ये जल्दी यहाँ पे डिसीजन मेकिंग हो जाती है, यहाँ पे एक छोटा अपोजिशन भी है, तो इससे सब कुछ अच्छे से चलता रहता है, स्मूथ फ्लो चलता रहता है। अब एक तीसरे टाइप का पार्टी सिस्टम होता है जो कि है multi party system. Multi party system का बेस्ट एग्जांपल होगा इंडिया, क्योंकि यहाँ पे हर गली में तुमको पॉलिटिकल पार्टी देखने को मिल जाती है, कोई ना कोई दस पंद्रह लोग साथ मिलकर पार्टी बना ले। अब यहाँ पर क्या होता है कि मल्टी पार्टी सिस्टम की अच्छाइयां क्या होती हैं पहले वो सुनो। ये ट्रू फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है, यहाँ पे लोगों को भर भर के ऑप्शंस मिलते हैं। और इसकी बुराई अगर हम लोग देखें तो इसकी क्या बुराई है कि यहाँ पर जो डिसीजन मेकिंग है वो इतनी स्लो होती है कि न्याय मिलते मिलते आदमी बूढ़ा हो जाए, पॉलिसी पास होते होते आदमी बूढ़ा हो जाए। क्यों? क्योंकि मल्टी पार्टी सिस्टम में किसी को पूरे वोट नहीं मिलते हैं, कोलिजन गवर्नमेंट्स बनती हैं। तो कोलिजन गवर्नमेंट क्या होती है, एक गाड़ी उसमें दो स्टेयरिंग लगा दो तो वही हो जाती है हमारी कोलिजन गवर्नमेंट, जैसा तुम लोग को कार्टून में देखने को मिला था, ठीक है। एक ऊपर कार्टून नहीं था जिसमें कोलिजन गवर्नमेंट के बारे में बताया गया था, तो सेम वही है कि यहाँ पर लोग एक साथ मिलकर डिसीजन नहीं ले पाते हैं, अपोजिशन वगैरह इतने ज्यादा मात्रा में रहते हैं कि ये लोग हमेशा विरोध रोध करने लग जाते हैं, ठीक है। तो मल्टी पार्टी सिस्टम की ये एक बुराई हो जाएगी कि यहाँ पे स्लो डिसीजन मेकिंग होता है। ग्रेट। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है मल्टी पार्टी सिस्टम, और आगे हम लोग देखेंगे कि वो कहाँ कहाँ पे है। तो इसका बेस्ट एग्जांपल हो जाएगा इंडिया में। अब अगर हम लोग मल्टी पार्टी सिस्टम का आगे और एसेंस देखें तो हम लोग को पता चलता है कि मल्टी पार्टी सिस्टम्स में हम लोग क्या करते हैं कि अलग-अलग टाइप की पार्टीज कैटेगराइज कर देते हैं कि कौन सी पार्टी किस लेवल पे चुनाव लड़ेगी, क्योंकि बहुत सारी पार्टीज हैं। तो यहाँ पर हम लोग नेशनल पार्टी और रीजनल पार्टी में कैटेगराइज कर देते हैं Political Parties को। नेशनल पार्टी क्या होती है, जो कि नेशन वाइड पूरा चुनाव लड़ती है, लोकसभा इलेक्शन लड़ती है। इंडिया में लोकसभा इलेक्शन किस लिए लड़ा जाता है? पीएम बनाने के लिए, प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए। सो पार्लियामेंट में जो एक हाउस होता है हमारा, वो लोअर हाउस, वो बनता है यहाँ पर हमारे जो लोकसभा इलेक्शंस होते हैं उनसे, ठीक है। तो नेशनल लेवल पे जो पार्टी चुनाव लड़ती है वो होती है नेशनल पार्टी। अब यहाँ पर इनको कैटेगराइज कैसे करेंगे, कैसे पता चलेगा कि कौन सी पार्टी नेशनल पार्टी है? तो इसका एक क्राइटेरिया होता है। क्राइटेरिया क्या है कि एटलीस्ट 6% टोटल वोट्स जो लोकसभा में पड़े हैं उनमें में से इन्हों, इन्होंने एटलीस्ट 6% वोट ऑक्यूपाई किया हो, या फिर वो मिनिमम 4 असेंबली इलेक्शन में जीते हों और कम से कम 4 सीट वो लोग लोकसभा में जीते, ठीक है। या तो वो 6% टोटल वोट्स पड़े हैं उनमें में से उनका 6% हो, वोट उनको पड़ा हो, या फिर वो कम से कम 4 स्टेट के असेंबली इलेक्शन में वो लोग वोट जीते हो और एटलीस्ट 4 सीट लोकसभा में हो, तो उन्हें नेशनल पार्टी के रूप में रिकॉग्नाइज कर लिया जाएगा। इन्हें रिकॉग्नाइज्ड पार्टी भी कहते हैं क्योंकि ये सबसे बड़ी पार्टीज हैं, इनको पूरा देश रिकॉग्नाइज कर चुका होता है कि अच्छा ये Political Parties हैं, क्योंकि रीजन पार्टीज जो रीजनल पार्टीज होती हैं उनमें में से तो कुछ का तुम्हें नाम भी नहीं पता होगा। नेशनल पार्टी अगर पूछ लूं मैं तो ये चैप्टर पढ़ने से पहले भी तुमको 4-5 तो ऑलरेडी पता ही हो, ठीक है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम लोग चलो अब देखते हैं, जो कि है हमारी नेशनल पार्टीज के बारे में कि क्या कौन कौन सी हैं। ये वन मार्कर के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहता है कि फर्स्ट है AITC, All India Trinamool Congress। ये फर्स्ट जनवरी नाइनटीन नाइनटीन नाइनटी एट को हुई थी।
देखो, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के बारे में तुम्हें दो तीन चीजें चीजें बस पता होनी चाहिए। पहली उनकी आइडियोलॉजी का है, क्या है, अगर वो दी हुई है तो। दूसरी वो कब फाउंड हुई थी, तीसरी उनके फाउंडर कौन थे, और चौथी कि वो नेशनल पार्टी है, उसका कोई एक फीचर्स तुमको पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ पे वो मोर एक्टिव होती है, ठीक है। मैं भी बताता चलूंगा कि क्या क्या एक पार्ट, पॉलिटिकल पार्टी के बारे में तुम्हें पता होना चाहिए, ठीक है। सो ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस के बारे में तुम्हें ये याद होना चाहिए कि वो 1 जनवरी 1998 को वो लॉन्च हुई थी और लीडरशिप में किसके लीडरशिप में, ममता बनर्जी जी के लीडरशिप में हुई थी। मतलब फाउंडर कौन थी यहाँ पर, ममता बनर्जी थी, ए आई टी सी की फाउंडर, ठीक है। ये सेक्युलरिज्म और Federalism के लिए कमिटेड थे ये लोग, तो इनकी जो आइडियोलॉजी है वो सेक्युलरिज्म और Federalism को सपोर्ट करती है, ठीक है। और वेस्ट बंगाल में ये अभी इनका रूल चल रहा है वेस्ट बंगाल में, और इनका जो प्रेजेंस है वो अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और त्रिपुरा में। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतनी इंफॉर्मेशन याद कर लेना कि उनका थीम क्या है, उनको कौन से वो चीज़ों को सपोर्ट करते हैं, सेकुलरिज्म Federalism को सपोर्ट करते हैं, कब बनी थी वो और उनको किसने बनाया था। तो ये तीन चीज़ें तुमको पता होनी चाहिए, ठीक है, ग्रेट। अब आते हैं बहुजन समाज पार्टी में। बहुजन समाज पार्टी को किसने बनाया था? कांशी राम जी ने बनाया था। ये क्या है? बहुजन समाज पार्टी दलित, आदिवासी, ओबीसी और रिलीजियस माइनॉरिटीज के लोगों के मुद्दे उठाती है। तो ये इनका हो जाएगा कि ये किस चीज़ के बारे में, इनकी आइडियोलॉजीज क्या है, ये तुम्हें यहाँ से पता चल जाता है, ठीक है, ग्रेट। ये इंस्पिरेशन किससे लेते हैं? साहू महाराज, ममता फूले, पेरियार रामस्वामी नायकर, बाबा साहेब अंबेडकर, इनसे ये लोग इंस्पिरेशन लेते हैं, ठीक है। बाकी और कुछ खास इंपॉर्टेंट है नहीं इसके बारे में, तुम्हें फाउंडिंग जो ईयर है वो नहीं दिया गया है तो वो आएगा भी नहीं, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे दिया हुआ है 1984, 1984, फॉर्म्ड इन 1984, तो यहाँ पर तुम्हारा ये सही हो जाएगा। अभी कौन लीड कर रहा है बीएसपी को? अभी कौन लीड कर रहा है? कौन लीड कर रहा है पता है? सर्च करो अभी कौन लीड कर रहा है उसको, फिर तुम कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, ठीक है, ओके ग्रेट। अब आते हैं भारतीय जनता पार्टी के बारे में। भारतीय जनता पार्टी फॉर्म हुई थी 1980 में, ठीक है, और यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलते हैं, ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी ने इन्होंने फॉर्म किया था। ये पार्टी भारतीय जनसंघ जो जिन्हें श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने 1951 में बनाया था, उससे ये निकल के बनी थी 1980 में इंडिपेंडेंट भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, ठीक है। सो ये दीनदयाल उपाध्याय जी के जो भी मोटोज थे उनसे इंस्पिरेशन लेती है, ह्यूमनिज्म की बात करती है, अंत्योदय की बात करती है, कल्चरल नेशनलिज्म की बात करती है, हिंदुत्व की बात करती है, ठीक है। तो ये इनकी आइडियोलॉजी हो गई। ये एनडीए को लीड करती है, ये पार्टी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस इसको लीड करती है। एनडीए क्या होता है? एनडीए है बेसिकली जब कोई भी लोकसभा चुनाव लड़ जाते हैं तो कोई एक पार्टी तो है नहीं जो पूरे ही नेशन में फेमस हो, मतलब बड़ी पार्टीज तो होती हैं बट हर जगह कोई ना कोई रीजनल पार्टी भी होती है जो स्ट्रांग होती है।
तो ये जो बड़ी बड़ी पार्टीज होती हैं नेशनल पार्टीज, वो अलायंस बना लेती हैं, एक गुट बना लेती हैं कि हम लोग जब चुनाव लड़ेंगे तो ये जो छोटी मोटी रीजनल पार्टीज हैं उनको भी साथ लेके चुनाव लड़ेंगे एंड अपना एक अम्ब्रेला टर्म निकालेंगे जिससे जो वोट्स पड़े वो सबको साथ मिलके पड़ जाए, सबके लीडर्स आगे आके एक साथ मिलके सरकार बना ले, ठीक है। क्योंकि बीजेपी है, मान लो वो असम साइड में उतनी स्ट्रांग नहीं है, नागालैंड में उतनी स्ट्रांग नहीं है, तो वहाँ के जो रीजनल पार्टी के लोग हैं वो लोग एक अलायंस बनाते हैं बीजेपी के साथ में, जिससे जो रीजनल पार्टीज हैं, जो मान लो नागालैंड की कोई पार्टी है, उसको भी नेशनल रिप्रेजेंटेशन मिलती है, नेशनल नेशन में सरकार बनाने का मौका मिल जाता है, और बीजेपी को भी एक दो एक्स्ट्रा सीट्स मिल जाती हैं क्योंकि वहां से वो अलायंस में, ठीक है। तो ये होता है पूरा अलायंस का कॉन्सेप्ट। तो हमारे यहाँ पर अभी दो बड़े अलायंस हैं, एनडीए नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, और हमारे पास है एक और अलायंस जो कि है कांग्रेस का। तो जब हम लोग कांग्रेस के बारे में पढ़ रहे होंगे तब हम लोग देखेंगे, ठीक है। Communist party of India CPI, ये 1925 में फॉर्म हुई थी। ये मार्क्सिज्म और लेनिनिज्म की, सेक्युलरिज्म और डेमोक्रेसी की बातों को उठाती है, उसका आइडियोलॉजी यही है सीपीआईएम का, ठीक है, सीपीआई का सॉरी। 1964 में सीपीआईएम इससे बन टूट के बन गई थी सीपीआईएम, यहाँ पर एम मार्क्सिज्म को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। सो यहाँ पे सीपीआईएम 1964 में बनी थी। ये मार्क्सिज्म और लेनिनिज्म के जो आइडियाज हैं उनको फॉलो करते हैं, सोशलिज्म, सेकुलरिज्म, डेमोक्रेसी को सपोर्ट करते हैं और इंपीरियलिज्म का अपोज करते हैं, ठीक है। इंडियन नेशनल कांग्रेस ये हुई आ, बनी थी 1985 में, और तब से लेके ये बेचारी टूटती ही चली आ रही है। सीपीआई वगैरह जो भी तुम लोग अभी कांग्रेस नाम के शब्द देख रहे हो ना जिस पार्टी में, वो सब कभी ना कभी आईएनसी के ही पार्ट थे और ये धीरे धीरे डिवाइड होते होते अभी बहुत खराब हालत हो चुकी है इंडियन नेशनल कांग्रेस की। सो, ये आईएनसी को लीड करती है, सॉरी आईएनसी जो है हमारी, सो ये यूपीए को लीड करती है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस जो कि है एक अलायंस, जैसे एनडीए है वैसे यूपीए, उसको लीड करने का काम करती है हमारी आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस। 2019 के इलेक्शन में इनको 19.5% वोट्स मिले थे और 52 सीट्स मिली। इसके बाद हमारी पार्टी आती है नेशनल कांग्रेस पार्टी, जो कि 1999 में फॉर्म हुई थी। ये कांग्रेस पार्टी का स्प्लिट थी। यहाँ पर गांधीयन सेकुलरिज्म की बात खुद होती है, स्पाउसेस डेमोक्रेसी की बात होती है, हमें सोशल जस्टिस और Federalism की बात देखने को मिलती है। इसके आइडियोलॉजी को लोग फॉलो करते हैं। ये बड़ी पार्टी है महाराष्ट्र में और इनका प्रेजेंस है मेघालय, मणिपुर, आसाम में, ठीक है। तो ये तुम्हें पता होना चाहिए, ये तुम्हें पता होना चाहिए। एंड इन्होंने 2019 के इलेक्शन में 1.4% वोट्स इन्हें मिले थे और सिर्फ 5 सीट्स मिली। ग्रेट। अब स्टेट पार्टीज की बात करते हैं। स्टेट पार्टीज वो होती हैं जो कि नेशनल पार्टी नहीं बन पाई हैं अभी तक, जो सिर्फ एक पर्टिकुलर रीजन में ही अपना काम करती हैं। स्टेट पार्टीज के यहाँ पे तुम लोगों को एग्जाम्पल मिल जाएंगे, जैसे Aam Aadmi party, Shiromani Akali Dal, Indian National Lok Dal, Janata Dal United, Rashtriya Janata Dal, Rashtriya Lok Samta party.
ये सब तुम्हें कुछ एग्जाम्पल्स देखने को मिल जाएंगे, तुम इनमें से दो तीन एग्जाम्पल याद कर लेना। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि है challenges faced by Political Parties। Political Parties को कौन-कौन सी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो पहला चैलेंज है कि इंटरनल डेमोक्रेसी खत्म हो जाती है Political Parties में। कुछ एक पार्टी के, अ, में एक परिवार के लोग ही लीड करने लग जाते हैं, वही सारे डिसीजंस लेते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो नए-नए वर्कर्स होते हैं, नए-नए, अ, मेंबर्स होते हैं, उनको पता ही नहीं होता है कि क्या होने जा रहा है पार्टी में, कौन-कौन से डिसीजंस लिए जाएंगे। सिर्फ बड़े-बड़े लीडर्स ही, अ, अपने आप में आपस में डिसीजंस ले लेते हैं और उनको कठपुतली की तरह नचाते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर पहला दिक्कत ये हो जाएगा कि डेमोक्रेसी नहीं होती है, इंटरनल डेमोक्रेसी नहीं होती है Political Parties में। दूसरा, डायनेस्टिक सक्सेशन का सामना कर जाना पड़ता है इन्हें, कि सबसे पहले तो यहाँ पर कोई एक, अ, फैमिली होती है, वही रूल करने लग जाते हैं, जिसका एग्जाम्पल तुम लोग को ऑलरेडी पता ही होगा, ठीक है, ग्रेट। थर्ड क्या है दिक्कत, यहाँ पर मनी और मसल पावर से लोग, अ, काफी इन्फ्लुएंस हो जाती है पॉलिटिकल पार्टी, क्योंकि मसल्स और मनी पावर से कुछ जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो, अ, कैंडिडेट, अ, कैंडिडेट जो होते हैं वो सीट्स ले लेते हैं एंड चुनाव लड़ते हैं, एंड पॉलिटिकल पार्टी, इस Political Parties में इससे करप्शन बढ़ जाता है एंड ये काफी दिक्कत होती है इससे, क्योंकि इससे जो अच्छे लीडर्स होते हैं वो बेचारे मेन स्ट्रीम, अ, पॉलिटिक्स में नहीं आ पाते। चौथा रीजन भी इसी से रिलेटेड है कि इसी वजह से, क्योंकि मनी और मसल पावर से सीटें खरीदी जा सकती हैं, तो कई बार लोगों को अच्छा ऑप्शन ही नहीं मिलता, कोई अच्छा लीडर ही नहीं मिलता है जिसका क्लीन बैकग्राउंड हो, कोई रिकॉर्ड ना हो करप्शन का, मर्डर्स का, ऐसा कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो, ऐसे लीडर्स ही नहीं मिलते। तुम लोग, अ, एग्जाम देने के बाद सर्च करना, मैक्सिमम लीडर्स जो तुम लोग सोच रहे होंगे ना कि, अ, जो तुम्हें मिलते हैं, देखने को मिलते हैं, उन सब में कोई ना कोई क्रिमिनल केस जरूर होता है, उनके ऊपर कोई ना कोई चार्जेस जरूर लगे होते हैं। तो कोई अच्छा लीडर्स, क्लीन बैकग्राउंड का लीडर लोगों को देखने को ही नहीं। तो ये सारी दिक्कतें हैं, इन सब दिक्कतों से Political Parties, अ, ट्रू फॉर्म में काम नहीं कर पाती हैं। उनके जो डिसीजंस होते हैं वो बेचारे इधर उधर हो जाते हैं, वो करप्ट हो जाती है Political Parties. तो अब हम लोग देखते हैं कि आखिर इन्हें कैसे रिफॉर्म किया जा सकता है, कैसे इनको सही किया जा सकता है, कैसे पार्टीज की इन दिक्कतों को सॉल्व किया जा सकता है। तो पहले तो ये देखो कि कॉन्स्टिट्यूशन में आखिर क्या-क्या काम किए गए हैं जिससे कि जो ये दिक्कतें हैं वो कम हो जाएं। तो सबसे पहले तो, अ, एम एल एज और एम पीज अगर चुनाव जीतने के बाद पार्टीज चेंज करते हैं तो उनकी सीटें ले ली जाती हैं, उनकी सीटें वो हार जाते हैं एंड, अ, वो फिर ये नहीं है कि पैसे देकर अगर उन्हें खरीद लिया गया एंड वो दूसरी पार्टी चेंज करे तो उनकी सीट रह जाएगी। तो ये एक लॉ बनाया गया है, ठीक है। एंड साथ-साथ में अगर हम लोग सजेशंस की बात करें तो एक ऐसा लॉ बनना चाहिए, एक ऐसी बॉडी बननी चाहिए जो Political Parties के इंटरनल अफेयर्स को देखें, इंटरनल जो भी काम हो रहे हैं वो प्रॉपर डेमोक्रेटिकली हो रहे हैं कि नहीं, ये सब देखें, ठीक है। दूसरा, ये मैंडेटरी होना चाहिए कि जो पॉलिटिकल पार्टी है वो विमेंस को भी वन थर्ड सीट्स दें, जिससे कि विमेन का रिप्रेजेंटेशन भी बढ़े। एमएलएज और एमपीज। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने भी ये अनाउंस किया है कि हर चुनाव से पहले जितने भी कैंडिडेट्स होंगे उन्हें एक एफिडेविट पर अपना प्रॉपर, अ, जितनी भी उनकी इनकम है, उनके पुराने केसेस अगर हैं तो वो सब लिखकर वहाँ पर सबमिट करना पड़ेगा इलेक्शन कमीशन के पास में चुनाव लड़ने से पहले, जिससे जो क्रिमिनल लीडर्स हैं, जो करप्ट लीडर्स हैं, वो चुनाव ना लड़ पाए। तो लेकिन तुम्हें ऑलरेडी पता है कि इसका क्या यूज हो रहा है। इसके साथ में इलेक्शन कमीशन ने भी ये, अ, कहा है कि इंटरनल इलेक्शंस होने चाहिए हर पॉलिटिकल पार्टी में, ठीक है। तो ये थे कुछ, अ, सुझाव, अ, ठीक है, तो ये थे कुछ सजेशंस एंड, अ, कुछ सुझाव जो यहाँ पर Political Parties को सही करने के लिए, रिफॉर्म करने के लिए हम लोग, अ, देख सकते हैं, हम लोग स्टेप्स ले सकते हैं। कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि how can parties be reformed, इसको तीन नंबर में बताओ, तो तुम्हें ये तीन चार पॉइंट लिख देने हैं एंड, uh, तुम्हारा काम हो जाएगा। ग्रेट। एफिडेविट क्या होता है, ये क्वेश्चन आ जाता है, एफिडेविट क्या होता है। तो एफिडेविट बेसिकली होता ही है एक साइन डॉक्यूमेंट जिसमें ये बताया जाता है कि, अ, जिसमें लिखी हुई बात हमेशा सच होती है, अगर झूठ होगी तो सात साल की सजा या फिर पेनल्टी हो सकती है। तो एफिडेविट अगर कोई इंसान साइन कर रहा है, इसका मतलब उसमें लिखी गई बात से वो एग्री कर रहा है कि ये हंड्रेड परसेंट, अ, सही है, ट्रुथ है। एफिडेविट और एग्रीमेंट में क्या अंतर होता है? एफिडेविट होता है वो एक साइड से लिखा जाता है, लोग अपने आप को सेल्फ, अ, क्लेम कर रहे होते हैं कि हाँ जो मैं बात लिख रहा हूँ वो सही है। एग्रीमेंट दो लोगों के बीच में होता है, ठीक है। तो ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, ये मुझे लगता है तुम्हें काम आएगा। इसी के साथ ये चैप्टर भी कंप्लीट होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे। स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर Outcomes of democracy. बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आखिरी चैप्टर है, तो इसको जल्दी से कंप्लीट करके हम लोग करते हैं अपना पूरा civics complete. So how do we assess democracy's outcome? कैसे हम लोग पता लगा सकते हैं कि डेमोक्रेसी में जो आउटकम आ रहा है वो अच्छा है, वो कैसा है, ये हम लोग कैसे पता लगा सकते हैं? तो देखो, सबसे पहले तो ये तुम्हारा civics के चलन है कि तुम्हारा civics का आखिरी चैप्टर हमेशा डेमोक्रेसी से कुछ तो कुछ तो रिलेटेड होता ही है। पिछले दो तीन सालों में तुम लोग ये पढ़ चुके हो कि डेमोक्रेसी होती क्या है, डेमोक्रेसी के फीचर्स क्या-क्या हैं, डेमोक्रेसी करती क्या-क्या है। इक्वालिटी प्रमोट करती है, डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल प्रमोट करती है, इंप्रूव डिसीजन मेकिंग की क्वालिटी इंप्रूव कर देती है, अपने ही मेथड खुद रिजॉल्व करती है, खुद के कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व करती है, अपने मिस्टेक्स को फिर से सही कर लेती है। तो ये सब तो है भाई डेमोक्रेसी के फीचर्स कि हाँ वो ये, ये काम करेगी, डेमोक्रेसी होगी तो ये ये काम करेगी। बट इस बार, इस साल हम लोग के लिए एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो है कि हमारी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का आउटपुट क्या होता है, वो आखिर देती क्या है हमें, उसका इंपॉर्टेंस क्या है। तो देखो, जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वो हमें तीन चीजें प्रोवाइड करती है, अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिवनेस और लेजिटिमेसी।
अकाउंटेबल क्या होता है? देखो अकाउंटेबल होता है कि जवाबदेह, मतलब मान लो मैंने कोई एक चीज बताई कि तुम अपने क्लास के लीडर हो, ठीक है, तुम क्लास के मॉनिटर हो, जो कि कोई लड़की वड़की रहती है जो तुम्हारे बचपन में नाम वाम लिख देती थी ना और तुमको मार वार पड़ जाती थी। तो मान लो कोई क्लास के मॉनिटर है, अब क्या हुआ कि कोई भी क्लास का मॉनिटर होता है उसको क्या कोई सैलरी मिलती है क्या? कोई उसको स्पेशल एज सच कोई पोस्टिंग तो मिलती नहीं है, कोई ऑफिशियल पोस्टिंग तो मिलती नहीं है। टीचर उसे अकाउंटेबल बनाता है, टीचर उसे अकाउंटेबल बनाता है कि हम लोग अगर क्लास में अगर कोई भी कोई चीज हुई, कोई भी दिक्कत हुई तो तुम्हें जवाब देना पड़ेगा कि आखिर बताओ ऐसा क्यों हुआ, आखिर इतना शोर क्यों मचा खाली पीरियड में, गेम्स क्यों होने लग गया खाली पीरियड में। सो, ये होती है अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही। मॉनिटर जो रहता है वो टीचर के प्रति जवाबदेह रहता है, अकाउंटेबल रहता है कि क्लास में जो चीज हुई वो क्यों हुई, ठीक है। ये एक चोमू सा एग्जाम्पल था, मुझे लगता है तुम्हें समझ में आ गया होगा। ऐसे ही हमारी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट भी होती है। डेमोक्रेसी को मान लो वो टीचर और जो डेमोक्रेटिक जो हमारी गवर्नमेंट है वो हो गई वो स्टूडेंट, और जो टीचर है वो हमारे सिटीजन्स को भी रिप्रेजेंट करता है। तो हमारी जो गवर्नमेंट होती है वो ऐसा सिस्टम बनाती है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जिससे कि वो अकाउंटेबल होती है सिटीजन्स के प्रति। उस सिटीजन्स को उसे बताना पड़ता है कि अगर कोई चीज हुई तो ऐसा क्यों हुआ, कोई चीज अगर गलत हुई तो ऐसा क्यों हुआ, उसका रीजन क्या था, उसके पीछे क्या रीजन क्या था। ये सारी चीजें तुम्हें बतानी पड़ती है डेमोक्रेसी में। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में ऐसा सिस्टम बन जाता है। इसी वजह से हमारी जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो अकाउंटेबल है, क्योंकि वो जो भी काम करती है उसके पीछे प्रॉपर रीजन लॉजिक रहता है, एंड वो एक तरीके से अपने जो सिटीजन्स है उसे बताती भी है कि वो क्यों किया गया, उसके पीछे का रीजन क्या था, डिसीजंस लिया गया तो क्यों लिया गया। तो ये तो हो ये हो गई हमारी अकाउंटेबिलिटी की बात। रिस्पॉन्सिवनेस की बात करते हैं। देखो जो हमारी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो कभी भी एक तरफा नहीं होती है। एक तरफा ये नहीं कि वहां से तुम्हें रूल्स और पॉलिसीज और तुम्हारे लॉज वगैरह बताए जाएंगे और तुमको सब फॉलो करना रहता है। अगर ऐसा होता तो वो डिक्टेटरशिप में और डेमोक्रेसी में अंतर क्या रहता है? रिस्पॉन्स करती है गवर्नमेंट, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रिस्पॉन्स करती है, इसकी खास बात है। अगर जनता कोई डिमांड करती है तो उसी के बेसिस पे वो रूल्स बनाती है, कोई पॉलिसी बनाती है। अगर कोई पॉलिसी गलत बन गई और जनता विरोध कर रही है तो वो उस पॉलिसी को वापस ले लेती है, हटा देती है। गवर्नमेंट सोसाइटी को देखती है, सोसाइटी में कोई दिक्कत चल रही होती है, जनता डिमांड कर रही होती है किसी चीज की, तो उसे पूरा कर। सो रिस्पॉन्सिव भी है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट। ये नहीं कि सिर्फ एक साइडेड, वन साइडेड तुम्हारा सारा जितने भी डिमांड्स हैं वो फुलफिल मतलब तुम्हारे नहीं हो रहे हैं एंड वन साइडेड तुम्हें सिर्फ और सिर्फ पॉलिसीज, प्रोग्राम्स, रूल्स बनाकर तुम्हें रेस्ट्रिक्ट किया जा रहा है, ऐसा नहीं होता है। अगर तुम्हें कोई दिक्कत है तो उसे सॉल्व करने के लिए गवर्नमेंट हमेशा रहती है, हमेशा वो रिस्पॉन्ड करती है। लेजिटिमेट, लेजिटिमेट का मतलब क्या होता है? देखो लेजिटिमेट बेसिकली होता है सही, uh, किसी भी लॉ और सही वे में बनी हुई गवर्नमेंट को हम लोग लेजिटिमेट गवर्नमेंट कहते हैं। सो बेसिकली democracy में होता क्या है, इलेक्शंस होते हैं, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होते हैं, सब लोग पार्टिसिपेट करते हैं इलेक्शन में और एक लीडर चूज किया जाता है, एक लीडर बनता है और वो रिप्रेजेंट करता है अपने प्रॉपर जगह को, ठीक है। तो इस पूरे प्रोसेस में हमेशा ये देखा जाता है कि वो सही से हो, आ, कोई लीडर बने तो उससे पहले, कैंडिडेट बनने से पहले उसकी सारी जांच कर ली जाती है कि हाँ कोई क्रिमिनल वगैरह तो है नहीं। आइडियली ये करना चाहिए, ऐसा होता भी है, बट तुम्हें पता है कहीं कहीं फ्लॉज तो हैं ही। तो यहाँ पे ये किया जाता है कि जो हमारी गवर्नमेंट है वो शुरू से ही उसको देखा जाता है कि कोई गड़बड़ी ना हो, कोई ऐसा ना हो कि लॉज को तोड़ के कोई काम किया जा रहा हो। तो गवर्नमेंट, जो भी गवर्नमेंट बनती है, at the end of the day हम लोग ये कह सकते हैं कि ये गवर्नमेंट सही तरीके से बनी है और ये सही काम करेगी, किसी गलत तरीके से तारों के नीचे से कोई गवर्नमेंट नहीं बनती है। सब प्रॉपर प्रोसेस के साथ होता है, सब प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी के साथ होता है, सब प्रॉपर लॉज और जितने भी पॉलिसीज हैं उनको ध्यान में रख के होता है काम गवर्नमेंट जब बनती है। इसी वजह से हम लोग इसे लेजिटिमेट गवर्नमेंट, कोई भी काम तुम लोग देखोगे तो जो भी काम गवर्नमेंट में होता है वो ट्रांसपेरेंसी के साथ होता है। तुम कोई भी काम अगर गवर्नमेंट ने किया तो तुम पूछ सकते हो गवर्नमेंट से कि आखिर ये काम क्यों किया गया, इसके पीछे का इंटेंशन क्या था। तो ये लेजिटिमेसी दिखाती है हमारी कि हाँ जो गवर्नमेंट काम कर रही है वो सही है, जो गवर्नमेंट ने काम किया है वो इस रीजन की वजह से किया है, वो इस वजह से किया है, तभी वो गवर्नमेंट वो काम कर रही है। एंड वो जो रीजन है वो लॉ अबाइडिंग है, वो लॉ को फॉलो करता है। सो ये तीन चीज हमारे हो जाएंगे, अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिव और लेजिटिमेट गवर्नमेंट के। तो ये बेसिकली तुम लोग को दिमाग में रखना है, क्योंकि एग्जाम में तुम्हें क्वेश्चन यही आएगा कि बताओ कैसे, क्यों आखिर हम लोग गवर्नमेंट को, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिव और लेजिटिमेट कह सकते हैं। तो ये सारे पॉइंट्स जो मैंने बताए उसको लिख देना, ठीक है। हमारी गवर्नमेंट भले ही स्लो हो, इनएफिशिएंट हो, लेकिन फिर भी वो हमेशा क्लीन काम करती है, सही काम करती है, जो कि लॉ को साथ लेकर चलता हो, ठीक है, ग्रेट। अब यहां पर हम लोग आते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में। देखो जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट रहती है उसकी ग्रोथ उतनी ज्यादा नहीं होती, मतलब धीरे होती है इन कंपैरिजन टू डिक्टेटरशिप। यहां पर तुम लोग को एक प्रॉपर फॉर्म दिया गया है जिसमें दिखाया गया है कि जो डेमोक्रेटिक रिजीम फॉलो करती हैं वो 3.95 के ग्रोथ रेट से वो बढ़ती हैं, उनका ग्रोथ रेट होता है। वहीं डिक्टोरियल रिजीम फॉलो करने वाले की 4.42 ग्रोथ रेट है। तो तो डिक्टेटर्स का क्यों इतना ग्रोथ रेट है? क्यों? क्योंकि यार वहाँ पे स्लो डिसीजन मेकिंग नहीं होता। डिक्टेटर ने जो कह दिया वो कह दिया, वो ही वही होगा और तुरंत वो इंप्लीमेंट होने लग जाता है। बट अगर हम लोग बात करें डेमोक्रेसी की, तो डेमोक्रेसी में इंप्लीमेंट होने से पहले लाखों डिसीजंस होते हैं, लाखों डिबेट्स होते हैं और फिर जाकर कोई एक छोटा सा डिसीजन लिया जाता है। समझ रहे हो? इतने सारे डिबेट डिस्कशन हो जाते हैं कि डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस बहुत स्लो हो जाता है, उसके बाद इंप्लीमेंटेशन और भी स्लो हो जाता है, ठीक है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ तो अच्छी नहीं रहती है, बट हाँ सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट सस्टेन करती है, कोई भी डेवलपमेंट होगा तो वो चलेगा। ऐसा नहीं है कि कोई अचानक से इतने तेजी से बढ़ रहे थे तो तुरंत नीचे आ गए, ऐसा नहीं होगा। जर्मनी डिक्टेटरशिप में बहुत ग्रो की थी, बट वो तुरंत नीचे भी तो आ गई उसके बाद। इसी वजह से हम लोग को डेवलपमेंट जो हमारा डेमोक्रेसी में होता है वो कांस्टेंट रेट पे चलता है, वो भले ही तेज ना हो बट वो चलेगा और लंबा चलेगा। डिक्टेटरशिप तो जल्दी ही नीचे गिर जाती। सो, यहाँ पर हम लोगों को ये देखने को मिलता है कि डेवलपमेंट धीरे होता है एंड अगर डेवलपमेंट हो रहा है तो वो धीरे रफ्तार से चलता जाएगा। एक और एस्पेक्ट है कि हमारे लोग यहाँ पे कैसे हैं। डेमोक्रेसी में जो लोग होते हैं ना, तो जो पैसे वाले होते हैं उनको प्रॉपर प्लेटफॉर्म मिल जाता है, उनको अपॉर्चुनिटीज मिल जाती है, वो पैसे वाले बन जाते हैं। कई बार ये देखा गया डेमोक्रेसी में। जो मिडिल क्लास होती है वो किसी तरीके से जिंदा रहती है, थोड़ा बहुत अगर पैसे वैसे आ गए तो वही थोड़ा बहुत वो मतलब अपने आप को किसी तरीके से संभाल के रख पाते हैं वो लोग, मतलब अपना लाइफ आसानी से जी रहे होते हैं। एंड लास्ट में जो पुअर्स होते हैं वो बेचारे, उन्हें ना अपॉर्चुनिटीज मिलती है ना कोई स्कीम्स वगैरह में उनको हिस्सेदारी मिल पाती है। जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में उनको ऐसी कोई हिस्सेदारी नहीं मिलती कि वो अपने आप को ग्रो कर पाए, ठीक है। तो ये एक कार्टून बनाया गया है। अब सोचो अगर ये कंट्री होती और इसको तेजी से डेवलपमेंट की तरफ दौड़ना होता तो क्या ये दौड़ पाती? भले ही ऊपर इतना वेल्थ है, इतना स्ट्रांग है, लेकिन नीचे पैर तो कमजोर है ना। इसी वजह से हमारी कंट्री का ग्रोथ नहीं हो पाता, इसी वजह से डेमोक्रेटिक कंट्री की ग्रोथ नहीं हो पाती, क्योंकि रिच एक्यूमुलेट मोर वेल्थ, बहुत ही ज्यादा उनके पास पैसा होता है in comparison to other poor people. यहाँ पर हम लोग को एक अच्छा सा ये दिया गया है, कार्टून दिया गया है, जिसमें तो वर्ल्ड्स की बात की गई है, वर्ल्ड की वेल्थ की बात की गई है। बट तुम लोग यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे 50% वेल्थ अमेरिका के पास ही रख, रख के दिखा दी गई है। बाकी इतनी सारी जो हमारी वेल्थ है, जो हमारा वेल्थ है वो सिर्फ 2% लोगों के पास है एंड 50% लोगों को सिर्फ छोटा सा वेल्थ का टुकड़ा मिला है, ठीक है, समझ रहे हो। यहाँ पर देख रहे हो कितनी ज्यादा अनइक्वालिटी है, 2% लोग इतना सारा पैसा ले, ले रहे हैं और 50% आबादी को सिर्फ इतना मिल रहा है। सो, ये होती है दिक्कत डेमोक्रेसी में। हम लोग चाहते तो हैं कि जो इनइक्वालिटी है वो घटे, पॉवर्टी है वो घटे, बट ऐसा हो नहीं पाता है क्योंकि डेमोक्रेसी में जितने भी चेंजेस होते हैं वो काफी धीरे-धीरे होते हैं एंड ये वाली दिक्कत होती है। हम लोग चाहते हैं कि डेमोक्रेसी में इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज कम हो, बट रियलिटी में, रियलिटी में वो उतनी तेज नहीं हो पाता है, ठीक है। सो एकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी। देखो इकोनॉमी के में के मामले में भले तुम डेमोक्रेसी की बुराई कर लो, देख लो कि हाँ उसमें डिस्पैरिटी रहती है, डेवलपमेंट धीरे धीरे होता है, but accommodation of social diversity में डेमोक्रेसी का हाथ कोई नहीं पकड़ सकता। डेमोक्रेसी हमेशा फर्स्ट रहती है, वो किसी भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट से डेमोक्रेसी बेस्ट रहती है, क्योंकि यहाँ पर एकोमोडेशन ऑफ सोशल डाइवर्सिटी होता है। एकोमोडेशन मतलब साथ लेकर मिलजुल के चलना। सोशल डिवीजन जितने भी होते हैं उन सबको साथ लेकर कन्फ्लिक्ट्स को अपने अपने कन्फ्लिक्ट कन्फ्लिक्ट्स को संभालते हुए ये जो डेमोक्रेसी है वो आगे बढ़ती है, ठीक है। एंड यहाँ पे एक बात समझना जरूरी है कि डेमोक्रेसी में लोग कहते हैं कि मेजॉरिटी के ही फैसले लिए जाते हैं, तो ये तो गलत बात होगी ना, माइनॉरिटीज का क्या हो, माइनॉरिटीज के लिए तो दिक्कत हो जाएगी क्योंकि डेमोक्रेसी में मेजॉरिटी की बात की जाती है। तो यहाँ पर एक टॉपिक, एक पॉइंट यहाँ पर एनसीईआरटी में तुम्हारे दिया गया है कि यहाँ पर मेजॉरिटी का मतलब ये नहीं कि कोई रिलीजन या फिर कोई आ, कोई ऐसा एथनिक कंपोजिशन से यहाँ पे माइनॉरिटी मेजॉरिटी नहीं डिसाइड होता, यहाँ पे ओपिनियन से मेजॉरिटी और माइनॉरिटी डिसाइड होता है। यहाँ पर हम लोगों को पता चलता है, देखने को मिलता है कि जो हमारे इलेक्शंस हैं उससे ये पता चलता है कि इलेक्शन में किस लोगों ने किस पार्टी को वोट दिया, किस मुद्दे पर वोट दिया, उस मुद्दे के थॉट्स पे, उनके ओपिनियंस पे ही मेजॉरिटी माइनॉरिटी डिसाइड होती है। रिलीजन जैसा नहीं, Caste सिस्टम जैसा नहीं, या फिर कोई एथनिक कंपोजिशन, कोई ये नहीं कि लैंग्वेज स्पीकर है या फिर कोई भी है, उस बेसिस पे यहाँ पे मेजॉरिटी माइनॉरिटी नहीं डिसाइड होती डेमोक्रेसी में। डेमोक्रेसी में मेजॉरिटी माइनॉरिटी हर एक इलेक्शन में डिसाइड होती है कि अगर तुमने इस बार मान लो अगर चुनाव में तुम्हें तुमने एक्स पार्टी को वोट दिया और वाई पार्टी भी लड़ रही थी, तुमने इस साल एक्स पार्टी को वोट दे दिया और एक्स पार्टी को 70% लोगों ने वोट दिया, तो तुम मेजॉरिटी में थे, तुम्हारा जो ओपिनियन था वो मेजॉरिटी के लोगों का ओपिनियन था, तो तुमने उसको वोट दिया और वो जीत गए। अब वहीं दो चार साल बाद, पांच साल बाद जब फिर से इलेक्शन होता है और तुम तुम सोचते हो कि नहीं मैंने यहाँ गलती कर दी, तुम वाई पार्टी को वोट देते हो, तो वाई पार्टी को जब तुम वोट दे रहे होते हो तो तुम, और मान लो उस साल वाई पार्टी को 40% वोट मिल गया, पिछले साल 30 मिले थे, इस बार 40% मिल गए, तो तुम माइनॉरिटी में हो गए। ये कोई ऐसा जन्म सिद्ध नहीं था कि तुम सिर्फ मेजॉरिटी में ही रहोगे। तुम अगर अपने ओपिनियन चेंज करते हो या फिर कोई दूसरे ओपिनियन को सपोर्ट करने लग जाते हो तो तुम तुम्हारी मेजॉरिटी माइनॉरिटी हमेशा हर डिसीजंस पे बदलती रहती है कि तुम मेजॉरिटी में हो कि माइनॉरिटी में हो। कुछ कुछ मुद्दों पे तुम मेजॉरिटी में होते हो, कुछ कुछ मुद्दों में तुम माइनॉरिटी में होते हो। तो ये बेसिकली एक थॉट एंड ओपिनियन से मेजॉरिटी माइनॉरिटी डिसाइड होती है, ये नहीं कि जन्म सिद्ध डिसाइड रहेगा। एक और चीज है जो यहाँ पर खास बात है, डेमोक्रेसी की, जो कि है dignity and freedom of citizen. सबसे ज्यादा डिग्निटी, सबसे ज्यादा फ्रीडम सिटीजन्स को अगर किसी भी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में मिलता है वो है, अ, डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी में विमेंस को भी रिप्रेजेंटेशन मिलता है। डिक्टेटरशिप में तो यार नहीं मिल सकता है अगर लीडर विमेंस के खिलाफ हो तो, ठीक है। तो हमारी डेमोक्रेसी डिग्निटी प्रोवाइड करवाती है सिटीजन्स को, उनको ये इंश्योरेंस देती है कि उनका जो फ्रीडम है वो मेंटेन रहेगा, उनकी इज्जत बची रहेगी, उनको कोई परेशान करेगा तो पुलिस सिस्टम रहता है वहां पे, गवर्नमेंट फ्री एंड फेयर तरीके से उसकी जांच करेगी, जस्टिस दिलाएगी। सो इसकी इंश्योरिटी रहती है। इनइक्वालिटी नहीं होती है, कम से कम होती है डेमोक्रेसी में। सो बेसिकली यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलता है कि जो डेमोक्रेसी है वो डिग्निटी प्रोवाइड करवाती है एंड साथ-साथ में हम लोग को इंश्योरेंस देती है, अश्योरेंस देती है कि कोई भी दिक्कत उसके साथ नहीं होगी। बस हाँ, इकोनॉमिक लेवल पे थोड़ी सी अपनी डेमोक्रेसी कमजोर, ठीक है। डेमोक्रेसी की खास बात क्या है कि डेमोक्रेसी हमेशा अपने आप को इम्प्रूव करती रहती है। डेमोक्रेसी अगर कोई तुम्हें, अ, मान लो कोई पॉलिसी या फिर कोई रूल्स बने एंड वो तुम्हें पसंद नहीं आ रहे, तो तुम अगर उसको गवर्नमेंट को कहोगे तो गवर्नमेंट उस पर एक्ट करेगी, तुम्हारा रिप्लाई किया जाएगा, तुम्हें रिस्पॉन्ड दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें थी जो हम लोगों को इस चैप्टर में पढ़नी थी। एंड इसी के साथ अपना civics पूरा कंप्लीट होता है एक ही वीडियो में। तो thank you so much for watching. And हाँ, MSP Knowledge official YouTube channel भी है, उसको, उसको भी तुम लोग विजिट कर सकते हो। क्लास 11 के काफी अच्छे कंटेंट उस पर भी आने वाले हैं, class 10th के आते हैं, तुम इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड साथ साथ में padhle सीनियर्स नाम का चैनल है, उसको भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि class 10th में, class 10th के बाद भी तुम लोग को 11th में अच्छे कंटेंट मिलने वाले हैं, ठीक है। Thank you so much for watching. इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।